ये हमारे देश में जो हो रहा है, मणिपुर जल रहा है, लद्दाख जल रहा है, चाहे चीन ने अरुणाचल प्रदेश के 30 गांवों के नाम ही बदल दिए और आपको और लाल आंखें दिखाते वो आगे आ रहा है। एक दिन मुझे डर लगता है कि अयोध्या तक नहीं पहुंचे चीनी और वो मंदिर ही चाइना का हो जाए, ऐसा ऐसा ना हो।
हुँ। हुँ।
और जो नोटबंदी से लेकर इलेक्टोरल बॉन्ड तक जनता की संपत्ति पे सरकार ने डाका डाला है, डे लाइट रॉबरी है, ये बात इतिहास में दर्ज होगी।
हुँ।
सोहित, आरएसएस जो कर रही है वो धार्मिकता नहीं है, वो आतंकवाद है।
हुँ।
आप धार्मिकता और आतंकवाद में फर्क समझिए। आप धार्मिक व्यक्ति हो, आप आतंकवादी नहीं हो।
चुनाव है, क्या ये एक मैच फिक्सिंग के तौर पर हम देखें इसे या किस तरह से आप देखते हैं ये जो लोकसभा चुनावों का समय चल रहा है?
लोगों को गिनी पिग बना रहे हैं ये विदेशी उद्योगपति, इसकी भी भावना, ये भी भावना अब आपको इसमें पता चला है कि वैक्सीन के मामले में इलेक्ट्रल बॉन्ड में पता चला कि वैक्सीन बनाने वालों ने ही ज्यादा इलेक्ट्रल बॉन्ड देके इंफीरियर क्वालिटी की वैक्सीन आपको दे, मुझे लेनी पड़ी।
हुँ। बिल्कुल।
डिजिटल मनी का मतलब व्हाइट मनी नहीं है, शेल कंपनी से भी डिजिटल मनी आता है और बड़े वाला बेचारा रोज रिक्शा वाला कैश कमाता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
कैश में ज्यादा व्हाइट मनी होता है और डिजिटल में ज्यादा फ्रॉड होते हैं।
अ, राम मंदिर को एक मुद्दा बनाने की कोशिश की, लेकिन उसका उल्टा असर देखने मिला। इलेक्टोरल बॉन्ड का भी अभी उल्टा असर देखने मिल रहा है। तो 2024 में कम से कम ये जो चीजें हुई हैं, उससे आपको ये नहीं लगता कि बीजेपी को ज़रूर धक्का ज़रूर लग गया है ऐसी चीजों से, और उनका जो एक बहुत बड़ा राम मंदिर का मुद्दा था वो उनके हाथ से चला गया? नमस्कार दोस्तों, और आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल पे बहुत-बहुत स्वागत है। मेरा नाम है सोहित मिश्रा। दोस्तों, बहुत दिन बाद एक बार फिर से उसी मेहमान को लेकर आ रहा हूं जिसका जिक्र आप लोग बार-बार कमेंट सेक्शन में करते हैं। आज एक बार फिर से हम बात करेंगे इस देश के मौजूदा हालात के बारे में, बात करेंगे इस देश की परिस्थिति, राजनीतिक परिस्थिति और खास तौर पर इन परिस्थितियों के बारे में। उस समय हम बात कर रहे हैं जब लोकसभा के चुनावों का ऐलान किया गया है। क्या ये लेवल प्लेइंग फील्ड है? क्या ये एक मैच फिक्सिंग की तरफ हम बढ़ रहे हैं जहां पर पहले से ही सब कुछ फिक्स है? क्योंकि अंपायर का जो काम है, क्या वो अंपायर अपना काम कर रहा है या नहीं कर रहा है? इसके साथ ही साथ इस चुनावों को लेकर आगे हम क्या कुछ और देखने पाए, देख, देखने मिलेगा इस पूरे इलेक्शन के दौरान, इस पर भी चर्चा करेंगे। और चर्चा के लिए मेरे साथ जुड़ रहे हैं raju parulekar जी। ये, अ, पत्रकार हैं, वरिष्ठ लेखक हैं। अ, साथ ही साथ आपने हमारे चैनल में इन्हें बार-बार देखा है और बार-बार आप चाहते भी हैं कि इन्हें बुलाया जाए, इसलिए हम इनको बार-बार बुलाते भी रहते हैं। और राजू सर, बहुत-बहुत शुक्रिया कि आपको बार-बार सताने के बावजूद आप बार-बार आते हैं हमारे पास, आप अपना समय देते हैं। तो सर, अ, शुरुआत उसी स-, खबर से करते हैं जिस खबर की हमने बात की कि, अ, जो चुनाव है, क्या ये एक मैच फिक्सिंग के तौर पर हम देखें इसे या किस तरह से आप देखते हैं ये जो लोकसभा चुनावों का समय चल रहा है, अलग-अलग चीजें विपक्ष के साथ होती हैं, किसी को गिरफ्तार किया जाता है, फिर किसी को जमानत मिलती है, किसी के खाते को बंद कर दिया जाता है। यहाँ पर मुंबई में उद्धव ठाकरे अमोल कीर्तिकर को टिकट का ऐलान करते हैं और एक घंटे बाद ईडी पहुंच जाती है। तो हो क्या रहा है ये चुनाव को किस तरह से आप देख रहे हैं और क्या इसे एक मैच फिक्सिंग के तौर पर माना जाए या नहीं माना जाए?
देखिए, मैच फिक्सिंग एक ऐसा शब्द है जो अ, दो तरह से इसे इस इस स्थितियों में इस्तेमाल करना चाहिए। एक तो मोदी सरकार की तरफ से ये चुनाव आसान करने की जितनी हो सके उतनी कोशिश की जा रही है। इस चुनाव को जो प्रक्रिया है उसमें बाधाएं तो डाल ही रहे हैं, ऊपर से चुनाव की प्रक्रिया का जो संचलन है वो ठीक से नहीं हो रहा है।
हम्म।
पहली बात तो है नोटिसेस ऑपोजिशन को जाती है, नोटिसेस सारी यंत्रणा लगी हुई है और सारे इंस्टीट्यूशंस लगे हुए हैं ऑपोजिशन को निपटाने में। जैसे अमोल कीर्तिकर का आपने उदाहरण दिया तो मुझे तो उस दिन हंसी आ गई कि मुझे ऐसा लगा कि वो नीचे खड़े थे कि आ गया क्या टिकट, आ गया, हाँ आ गया, <laughs> तो ऊपर दौड़े दौड़े गए और जैसे पोस्टमैन करता है वैसे नोटिस दे के आए। इतना इतना जल्द जल्दबाजी में हुआ, यानी इतना ऑब्वियस भी हुआ। हालांकि प्रधानमंत्री खुद ऑब्वियसली टीवी पे बोले, वो साउथ इंडिया में वो पूरा साउथ इंडियन ड्रेस डिजाइन वगैरह करके आए थे, उसमें बोले कि इलेक्ट्रल बॉन्ड के बारे में जिन्होंने विरोध किया है वो जल्दी भुगतेंगे।
हम्म। हम्म।
तो इसका मतलब सीधा आ, उनका इशारा तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ था।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट को वो लेसन यानी एक बहुत अच्छा सबक सिखाने के पीछे पड़े हुए हैं। बस हाथ में अभी पूरी चार जून को सत्ता आ जाए, उसके दिन पांच दिन पांच तारीख को काम शुरू करेंगे।
हम्म।
वैसे आरबीआई में उन्होंने बोला भी कि पांच तारीख से अपने को धपाधप काम करना है।
हम्म।
तो प्रधानमंत्री के धपाधप काम आरबीआई के साथ जो करते हैं वो हमने एक बार देखा है सोलह दो हजार सोलह में। तो जिस तरह से जिसको डिमोनेटाइजेशन जो दुनिया का एक सबसे बड़ा डाका था लोकतंत्र में लोगों के पैसों पे, वो हमने देखा, जिसको ये कहा भी डेलाइट रॉबरी इसको नाम दिया था डॉक्टर मनमोहन सिंह ने, पॉल क्रुगमन ने, कई लोगों ने कहा था।
हम्म। हम्म।
तो वो तो उनका काम तो ये इस तरह से चल रहा है कि भाई मैं ही राजा हूं, मैं ही सम्राट हूं, मैं ही चक्रवर्ती हूं। और अब ये इलेक्शन इलेक्शन तो बस फॉर्मेलिटी है। तीनों आयुक्त जो चुने गए हैं इलेक्शन कमीशन पे वो मेरे ही गुर्गे हैं।
हम्म।
और बाकी सीबीआई ईडी के बारे में तो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, उसके बारे में हम कुछ बोले वो भी जरा ज्यादा ही होगा, क्योंकि अब तो उन्होंने <clears throat> बिल्कुल वो नहीं रखा है कि यहाँ का पार्षद वार्षद बीजेपी का भी किसी को दम देता है।
हम्म।
यहाँ पर जो बगीचे में, हमारे नीचे बगीचा है, वहां पर किसी के कुत्ते ने कुछ कुछ अचानक बगावत की अपने मालिक के खिलाफ और वो उसके ऊपर गया, पार्षद के ऊपर, वो भी चल रहा था, तो पार्षद बोला ठीक है तो आपके घर, वो बात थोड़ी सी बातचीत हुई उन दोनों में और दोनों में थोड़ी यानी हो ये हो गया, झगड़ा सा हो गया, शुरू हो गया।
हम्म। हम्म।
तो जो भाजपा का पार्षद है वो बोलता है ठीक है आपके घर ईडी आ जाएगी। ये देखती कि वो मारवाड़ी है, सामने वाला छोटा व्यापारी है।
हम्म। हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि इन्होंने ईडी और सीबीआई को पूरे अपने घर के जैसे रहते हो ना हरी तुका, ये सब लोग हम लोग पहले आते रामुआ तो आते थे, रामा नाम का वो आता तो वो ऐसे बना के रखा है।
हम्म। हम्म।
और फिर ऊपर से चुनाव आयोग भी पूरी तरह से संचालित है इनके द्वारा। और ईवीएम का तो हमें मालूम है, अब ईवीएम का मैटर सुप्रीम कोर्ट ने लिया है, तो ईवीएम लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट अगर इस पे जजमेंट पहले चरण से पहले देती है तो अच्छा है, नहीं देती है तो ईवीएम को मैनिपुलेट और कॉम्प्रोमाइज किया जा सकता है।
हम्म।
ये हमने बार-बार कितने सारे प्रोग्राम करके कहा है और आखिरी प्रोग्राम भी हमने तामझाम से किया। हालांकि लोगों को टेक्नोलॉजी समझ में नहीं आ रही है और, और ये नहीं आए।
हम्म।
और जब कांग्रेस के टाइम में ईवीएम था तो वीवीपैट नहीं था और अब वीवीपैट है, इसमें इस, इसी वजह से ही बहुत बड़ा फर्क पड़ता है। ये भी लोगों के समझ में नहीं आ रहा था। तो प्रधानमंत्री को पूरा आत्मविश्वास है, 400, 500, 600, 700, 800, 900 कुछ भी पार कर सकते हैं। तो बस ये चलता रहेगा राजतंत्र, अपने हाथ में सब कुछ रहेगा और सबको सबक सिखाएंगे।
हम्म। हम्म।
बस उनका एक ही काम है, बस 10 साल में उन्होंने सबक सिखाया है, बाकी तो कुछ सिखाया नहीं है।
हम्म। और लेकिन इसमें सर दो चीजें हैं, एक तो मुझे नहीं लगता कि वो 400 पार आ रहे हैं, इसलिए तो विपक्ष से डर रहे हैं, उस पर तो हम आगे बात करेंगे, इसलिए विपक्ष को कैसे दबाया जा रहा है।
नहीं, हाँ, तो सोहित, सोहित वही बात मैं कह रहा था, फिक्सिंग का मतलब दूसरा एक है कि उनको ही फिक्स किया जा रहा है, ऐसा उन्हें लग रहा है कि कहीं उनको ही वो वोट्स नहीं मिले।
दूसरी बात इसमें सर जी। हाँ, हाँ। <laughs>
मैं जो दूसरी बात की थी वो ये है कि उनको शायद ऐसा डर है, देखिए कि उनमें जो एरोगेंस है, लोगों के प्रति उत्तरदायित्व का अभाव है, राजधर्म का पालन ना करने की जो पूरी पूरी कूट-कूट के भरी हुई एक संभावनाएं सारी हैं, वो सारा छोड़ के भी एक बात उनमें है और वो है डर।
हम्म। हम्म।
अक्सर जैसे कि एरोगेंस ऑफ इंफीरियरिटी कहते हैं, वैसे कायर आदमी हमेशा अपने आप को बहुत कॉन्फिडेंट दिखाता है, दिखाने की कोशिश करता है, उसमें इतना आगे बढ़ जाता है वो कि वो कॉन्फिडेंस के ऊपर कुछ दिखाने लगता है।
हम्म।
तो उस तरह की भावनाएं प्रधानमंत्री की तरफ से भी दिख रही है कि उनको डर लग रहा है शायद वो 400-400 तो भूल जाओ यार, जीते तो भी बहुत है, ये भी है। तो ये विपक्ष की तरफ से जो इकट्ठा हुए रामलीला में और फिक्सिंग की बात राहुल जी ने कही और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की कुछ निर्णय आए, उससे थोड़ा हिल गए हैं वो, लेकिन इतने आसानी से जाएँगे भी नहीं, ये बात याद रखना।
हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल, इस पर भी हम बात करें, लेकिन अब एक सवाल से मैं शुरू करता हूं जिसका जिक्र खुद प्रधानमंत्री ने भी उस इंटरव्यू में किया और जो बीजेपी की ओर से भी कहा जा रहा है कि ईडी सीबीआई के दुरुपयोग का बात बार-बार वो कर रहे हैं। अभी मैंने हाल ही में एक वीडियो भी किया था जिसमें मैंने बताया कि जब प्रधानमंत्री खुद आकर सफाई दे, चाहे वो ईडी सीबीआई पर हो या इलेक्टोरल बॉन्ड पर, उससे तो ये समझा जा सकता है कि वो बैकफुट पर हैं। लेकिन अगर उस बात को छोड़कर हम बात करें तो उनकी ओर से ये कहा जाता है कि ईडी सीबीआई तो कांग्रेस के समय से आई हुई है और सीबीआई को लेकर तो उस समय सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि CBI is a cage parrot, तो इसमें नया क्या है और ये क्यों कहा जा रहा है कि हमारी सरकार आई उसके बाद ही इसका दुरुपयोग हो रहा है? इसका जवाब आप किस तरह से देखते हैं?
नहीं, कांग्रेस के टाइम में या किसी अन्य सरकार के टाइम में, अटल जी के टाइम में भी सीबीआई ईडी थी और वो भी काम करती थी। परसेंटेज देखिए आप, और विपक्ष का दमन, यानी मुझे याद है कांग्रेस का छोड़िए, अटल जी के टाइम में तब टे, टेलीविजन इंडस्ट्री में नया नया था मैं, और हम लोग प्रोग्राम करते थे तो अटल जी मनो प्रमोद महाजन जी उनके खिलाफ बहुत सारी बातें बोलते थे।
हम्म।
वो फील गुड फैक्टर वाली बात वगैरह आई थी ना उन्होंने एडवर्टाइजमेंट, तो उसके खिलाफ मैं खुद बोला था।
हम्म, हम्म, हम्म।
मुझे याद है, मुझे प्रमोद जी का रात को फोन आया था कि बोला यार बहुत बुराई कर रहे हो यार, या इतना भी हम बुरे नहीं है वगैरह वगैरह।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो सत्ता पक्ष में एक था कि ईडी सीबीआई हमारे पास है, इसका मतलब हम अनकॉन्स्टिट्यूशनली असंवैधानिक तरीके से हम इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये बात थी।
हम्म।
और कभी-कभार किसी के खिलाफ इस्तेमाल किया भी तो वो पगडंडी जैसा था, जैसे खाने में नमक, वो नमक ही खाना नहीं बनाया था उन्होंने, ना ही अटल जी ने बनाया था, ना देवगौड़ा जी ने बनाया था, ना गुजराल जी ने बनाया था, ना चंद्रशेखर ने बनाया था, ना मोरारजी देसाई ने बनाया था, ना कांग्रेस की किसी सरकार ने बनाया था।
मनमोहन।
ये तो मोदी जी की देन है कि उन्होंने चावल की जगह नमक भर दिया प्लेट में और नमक की जगह चावल। और वो आप पूछ रहे हैं कि उस टाइम में भी था, वो भी करते थे।
हम्म, हम्म।
अरे हाँ था, लेकिन वो नमक की जगह नमक होता है, उतना था। उन्होंने भी गलतियां की, गलतियां तो हर कोई सरकार, हर सरकार आने वाली भी सरकार गलतियां करेगी, लेकिन संविधान को पूरी तरह से आप क्षत कर दो और क्षति पहुंचा दो, ये नहीं किया था।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो अटल जी ने भी नहीं किया था।
हम्म।
मैं मैं खुद जानता हूं इसका, मैं खुद डायरेक्ट उसमें रोल है मेरा कि मैं जब भी कुछ बहुत ज्यादा लिखता था या बोलता था तो मेरे सारे कॉलम चलते थे, सात जगह मेरे वीकली और डेली कॉलम चलते थे, सात पेपर्स में, और मैं ऊपर से टेलीविजन पे भी काम करता था।
हम्म।
तो मुझे प्रमोद जी का हर संडे वैसे भी फोन आता था, लेकिन बीच-बीच में फोन आता था प्रमोद जी का, और बाद में उन्होंने हार के बाद भी एक इंटरव्यू मुझे ही दिया था पहले आके, और वो बोल रहे थे मैं तो भोपू हूँ यार, मेरे को क्यों पकड़ रहे हो।
हम्म। हम्म, हम्म।
<laughs> तो तो बात यह है कि इतनी सभ्यता थी उनमें, इस प्रधानमंत्री में कोई सभ्यता ही नहीं है, शालीनता ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
कोई शिष्टाचार ही नहीं है। और संविधान के प्रति को जो एक रिस्पेक्ट हुआ करता है, आदर हुआ करता है, जो अटल जी के टाइम तक था, आडवाणी की जी को भी था।
हुँ।
मुझे मालूम है सबसे ज्यादा अगर बीजेपी के खिलाफ कोई लेखक था मैंने देखा हुआ तो मेरे गुरु थे विजय तेंदुलकर साहब। लेकिन प्रिया तेंदुलकर की जिस रात को मृत्यु हुई तो सबसे पहले मैं उनके साथ था, मैं और अकेले विजय जी दोनों हम लोग साथ बैठे थे।
हुँ।
मैं उनको बाबा कहता था, तो बाबा को मैं पानी दे रहा था, उतने में फोन आ बजा और फोन आया उनका, उनके पास बहादुर नाम का एक काम करता था आदमी, तो बहादुर फोन लेके आया और बहादुर बोला सर लाल कृष्ण आडवाणी जी बात कर रहे हैं।
हुँ।
तो आडवाणी जी ने पहला फोन किया था, फर्स्ट फोन टेलीफोन की सांत्वना देने के लिए। यहाँ राहत इंदौरी के गुजर जाने के बाद इतना बड़ा शहर गुजर जाता है, प्रधानमंत्री ने ट्वीट भी नहीं।
हुँ।
ये शिष्टाचार और सभ्यता के खिलाफ है।
हुँ, हुँ। हुँ।
ये इनको इस, इनको तो कुछ भी मानवीय सभ्यता और मानवीय शिष्टाचार और मानवीय विचार, एम्पैथी यानी मानवता और संविधान, इसके प्रति कुछ भी नहीं है। तो इनका कहना, इनका बड़बोलापन जो है, सीबीआई ईडी तब भी था और वो यूज करते थे, ये झूठ है। हमने देखा है वो भी यूज करते थे, लेकिन वो कब एक्सट्रीम 1 2 3 एग्रीमेंट के लिए मुलायम हाना हाना कर रहे हैं तो एक सीबीआई की केस बस पी दर्ज हो गई, तो मुलायम वैसे ही कर देते थे, साथ दे देते थे।
हुँ, हुँ।
ये मैंने देखा है, ये भी हमने हमने और सबसे बड़ी बात, ये बात हम खुल के बोलते थे पत्रकार टेलीविजन पे।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
आज जैसे पत्रकारों को घर पे बिठा के, अच्छे पत्रकारों को घर पे बिठा के रूबिका लेकर जैसे हाँ मैं प्रधानमंत्री का समर्थन करूंगी, अरे प्रधानमंत्री का समर्थन तो हम भी करते हैं, लेकिन जब प्रधानमंत्री सही हो तब समर्थन करेंगे ना, वरना नेहरू जी का भी विरोध किया गया है या इस देश में, मनमोहन सिंह जी का भी किया गया है, तो ये कौन से प्रधानमंत्री जिनका नहीं विरोध करे।
हुँ। <chuckles> हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो बात यह है, तो घर बिठा के नहीं रखा था, तो हम खुल के बात कर सकते थे।
हुँ।
तो प्रधानमंत्री सारा झूठ बोल रहे हैं।
बिल्कुल।
तो उस टाइम में पीएसयू भी थी, तो अडानी को बेची नहीं थी इसके पहले सरकारों ने, नई नई पीएसयू बनाई थी अटल जी तक, इन्होंने पहले बार बेची है।
हुँ। हुँ।
मनमोहन तक नई पीएसयू बनी, पब्लिक सेक्टर यूनिट, इन्होंने अडानी को बेची है।
हुँ। हुँ।
ये क्यों नहीं बोलते?
हुँ।
ये झूठ बोलते हैं।
हुँ, बिल्कुल।
लेकिन अब झूठ बोलना भी इतना हो गया है कि इन्होंने सच बोला तो कभी पटाखे लगाने चाहिए।
हुँ। <chuckles> अ, लेकिन अ, आप मानते हैं क्योंकि आप इस पर बात भी कर रहे हैं और क्योंकि हम बात ही मैच फिक्सिंग को लेकर कर रहे हैं, तो चीज़ें क्या इतनी बदल गई हैं कि अब प्रधानमंत्री भी ट्वीट करते हैं और सुप्रीम कोर्ट पर एक तरीके से दबाव बनाने की कोशिश करते हैं। कै- जो जो 600 वकीलों की ओर से एक पत्र लिखा गया ये कहते हुए कि एक एक अ, गुट ऐसा है जो सुप्रीम कोर्ट की छवि को खराब कर रहा है, उसको बतौर प्रधानमंत्री ट्वीट करना, उसे आप कितना सही मानते हैं? नंबर 1 और नंबर 2 इसका दूसरा सवाल इसमें ये भी जोड़ूँगा कि जब आचार संहिता लागू है, बिल गेट्स के साथ इनकी जो इंटरव्यू है वो होती है बहुत समय पहले, लेकिन उसको आचार संहिता लागू होने के बाद ये लोग रिलीज करते हैं। तो बतौर प्रधानमंत्री ये कितना शोभा देता है, या इन दो चीजों को आप किस तरह से देखते हैं, कोर्ट पर टिप्पणी करना और आचार संहिता लागू होने के बाद पुराने इंटरव्यू को चलाना?
देखिए, असंवैधानिक तो है ही, 121 अनुच्छेद के अनुसार वो प्रधानमंत्री या किसी ने ऐसी इस तरह से टिप्पणी करना बहुत गलत है, बहुत ही गलत है। दूसरी बात यह है कि इनमें 600 में से आप निकालोगे उनका जो अ, अ, वो सारे जो, जो गुर्गे हैं 600, उनका जो मुखिया है वो पनामा पेपर्स में उसका नाम आ चुका है।
हम्म।
तो इसलिए जो डरे हुए हैं, जो घबरे घबराए हुए हैं, जिन्होंने पहले बहुत सारा अ, लाभ उठा लिया है इस देश से, ऐसे लोगों के गिरोह बनके वो उनके वो इशारों पे ये सब काम कर रहा है और वो इशारों पे नहीं कर रहा है ऐसा कहने के लिए जगह नहीं बचे, इसलिए शायद प्रधानमंत्री ने उसको कोट करके एक ट्वीट भी कर दिया, ताकि फुल प्रूफ कर दिया कि उन्होंने किसके इशारे पे खत सुप्रीम कोर्ट को लिखा था।
हम्म। हम्म।
तो बात यह है कि मैंने जैसे कि कहा, संवैधानिक रूप से प्रधानमंत्री को यह बात पे बात करना अनुचित है, एक।
हम्म, हम्म।
दूसरी बात, सभ्यता और शिष्टाचार की बात की जाए तो भी अनुचित है। और तीसरी बात, model code of conduct election का लागू होने के बाद कर रहे हैं प्रधानमंत्री ये चीजें, ये तो बहुत ही गलत है।
हम्म।
और बिल गेट्स का जहां तक इंटरव्यू का सवाल है, उनका नाम तो जेफरी एप्स्टीन की लिस्ट में आया हुआ।
हम्म।
बिल गेट्स भले ही बड़े उद्योग उद्योगपति है, लेकिन उनके लिए तो भारत एक मार्केट है।
हम्म।
भारत जैसे 140 करोड़ में से 80 करोड़ रेशन पे जीते हैं, लेकिन 1.4 यानी 1% या 2% लोग भी लें तो मार्केट बहुत बड़ी होती है।
हम्म।
और वैक्सीन के लिए और, और अन्य चीजों के लिए उनको मार्केट चाहिए, बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन को।
बिल्कुल।
वो मार्केट मोदी जी ने जो आप मैं चाहूँ जो बोलेंगे तो आपके लिए मार्केट पूरी खुली है, ये भावना से करके दिया है देश हित वगैरह का कुछ, और लोगों को गिनी पिग्स बना रहे हैं ये विदेशी उद्योगपति, इसकी भी भावना, ये भी भावना अब आपको इसमें पता चला है कि वैक्सीन के मामले में इलेक्ट्रल बॉन्ड में पता चला कि वैक्सीन बनाने वालों ने ही ज्यादा इलेक्ट्रल बॉन्ड देके इंफीरियर क्वालिटी की वैक्सीन आपको दे, मुझे लेनी पड़ी थी, और ऊपर से प्रधानमंत्री का फोटो भी साथ में आया था।
हम्म, हम्म। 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 बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो ये सारी हाँ, तो बात यह है कि ये सारी बातें हम देख चुके हैं, तो इन बातों को लेकर हमें बहुत सजग रहना चाहिए, सावधान रहना चाहिए।
सर्टिफिकेट।
और प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री के रोल में नहीं है, एक राजधर्म का पालन नहीं कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है।
हम्म। हम्म।
और जिस तरह से वो टिप्पणी, वो बड़ी ओछी राजनीति कर रहे हैं, मुझे लगता है ये राजनीति भी नहीं है, ये ऐसा तो देखिए माफिया तंत्र में भी कुछ नियम होते हैं।
हम्म। हम्म।
उसमें भी कुछ एक मानवता होती है, एम्पैथी होती है, वो भी नहीं है इसमें। तो मैं इसको क्या कहूँ?
हुँ।
और मैं मैं इस पर बात करता हूँ तो मुझे बड़ा दर्द होता है। मुझे ऐसा लगा नहीं था कि भारत के प्रधानमंत्री कभी ऐसे बनेंगे कोई व्यक्ति की जिसको ये सब मालूम ही नहीं, मानवीय सभ्यता के कुछ नियम होते हैं जो लिखे हुए नहीं, अलिखित है।
हुँ।
उसको उसका पालन करना इंसान की गरिमा को और उसको पद की गरिमा को बढ़ाता है।
हुँ।
जो दोनों को पूरी तरह से धूमिल कर रहे हैं प्रधानमंत्री और वो ये डेंजरस है, ये प्रेसिडेंस जो है, ये जो है तो फिर हम हम अब देखो माफिया, गुंडा और प्र संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति में फ़र्क कैसे करेंगे?
हुँ, हुँ।
एक दुर्दांत अपराधी जिस तरह से व्यवहार करता है लोगों के साथ, तो उसमें और एक स पूरी तरह से संवैधानिक पद पे बैठा हुआ व्यक्ति, उसमें दो में फ़र्क होना चाहिए ना।
हुँ। बिल्कुल।
वो मिटना नहीं चाहिए।
हुँ, हुँ। लेकिन क्यों? ये जो आपने बात कही अभी उसको अगर मैं आगे ले जाऊँ, जैसे बिल गेट्स को इंटरव्यू देना, उसके बाद हमें इलेक्टोरल बॉन्ड से पता चलता है कि कैसे खराब क्वालिटी का जो वैक्सीन है, वो दिया गया। अ अ, हाल ही में जो एक एयरटेल को लेकर भी खबर आई थी कि कैसे यही लोग जो लोग 2G scam कह रहे थे, उन्होंने अ, कैसे नियमों में बदलाव लाया, एयरटेल ने भी इलेक्टोरल बॉन्ड के ज़रिए पैसे दिए। तीसरी बात हमने देखा कि अ, किस तरह से वहाँ पर अ, मिस्टर वांगचुक जो हैं, वो 21 दिन तक क प्रदर्शन करते हैं, फास्ट करते हैं, कहते हैं कि चीन भी जो है हमारे बॉर्डर पर घुस रहा है। इन सारी चीज़ों को ब बड़े अ, शातिर तरीके से हम देखते हैं कि स्व मीडिया से गायब कर दिया जाता है, कहीं पर भी आप मेनस्ट्रीम मीडिया पे देखते नहीं हैं।
मणिपुर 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 मणिपुर।
मणिपुर एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम्पल है अ, उसे मीडिया से गायब कर दिया गया। तो ये हेडलाइन मैनेजमेंट तो कर रहे हैं ना, तो इसके वजह से शायद लोगों तक ये बात नहीं पहुँच पा रही है जो आप कह रहे हैं।
देखिए, एक बात है कि इसमें एक और बात रही है कि 30 गाँव जो है अरुणाचल प्रदेश के, जो हमारे पूर्वजों ने हमें लड़कर मिला अ, हमें मिले थे ब्रिटिशों के खिलाफ, तो वो 30 गाँवों के नाम भी बदल दिए च चीन ने।
हुँ।
प्रधानमंत्री ने इस टाइम में उफ़ भी नहीं किया और हम मैं कुछ बहुत बड़ा का साहस दिखाने जा रहा हूँ, ये दिखाने के लिए पिछली बार दो हज़ार उन्नीस के इलेक्शन से पहले उन्होंने एक कौवा मारा था और कुछ पेड़ गिराए थे पाकिस्तान के अ, नज़दीक।
हुँ। हुँ। जी।
लेकिन अ, इंदिरा जी ने तो पूरा पाकिस्तान को हराया था और एक नया देश का निर्माण किया था बांग्लादेश, उसके सामने तो कुछ भी नहीं।
हुँ।
और वो वो सच था, झूठ था, उसके ऊपर तो बहुत सारी अ, बातें हैं जो बाहर आ जाएगी बाद में।
हुँ। हुँ, हुँ।
बात ये है कि ये हमारे अ, देश में जो हो रहा है, मणिपुर जल रहा है, लद्दाख जल रहा है, चाहे चीन ने अरुणाचल प्रदेश के 30 गाँवों के नाम ही बदल दिए और आपको और लाल आँखें दिखाते हुए आगे आ रहा है। एक दिन मुझे डर लगता है कि अयोध्या तक नहीं पहुँचे चीन और वो अ, मंदिर ही चाइना का हो जाए, ऐसा ऐसा ना हो, भगवान करे ऐसा ना हो।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
हुँ।
प्रधानमंत्री तो चीन का नाम लेने से भी डरते हैं, जबकि वो मुख्यमंत्री थे तो 18 बार उधर जाके आए। अब क्या करके आए पता नहीं, उनको बाद में चाइना के बारे में डर पैदा हो गया।
हुँ।
तो जो यहाँ पर एक छोटा आदमी भी उनके खिलाफ बोलता है तो उसको पकड़-पकड़ के मारती हैं सारी एजेंसीज़। वहाँ शी जिनपिंग पूरा आपका देश निगल रहा है, फिर भी आप एक उफ़ तक नहीं कर रहे हो, बात भी नहीं कर रहे हो। आपको राष्ट्र को संबोधित करना चाहिए और कहना चाहिए कि चाइना ने हमें इतना तक यहाँ तक खींच लिया है अंदर, तो हमें जो भी करना है हम कर रहे हैं, कुछ नहीं।
हुँ। हुँ। हुँ।
और मणिपुर तो बस औरतों के लिए एक अ अ, एक गलत गलत मिसाल बन गया। न मैंने नग्न करके उनको घुमाया गया, जलाए गए। यहाँ वहाँ की सिक्योरिटी फोर्सेस ने शरण ले ली, वहाँ के आतंक आतंकी दल जो संगठन है उनको। अ, अपने सारे हथियार उनके लूटे गए। ये सब होने के बाद भी प्रधानमंत्री मणिपुर कभी गए नहीं है। बस वो अ, ये जो जो फैंसी ड्रेस है, अब साउथ में गए तो साउथ वाली ड्रेस, नॉर्थ गए नॉर्थ वो महाबलीपुरम में नहीं ऐसी ड्रेस पहन के उन्होंने अ, शी जिनपिंग के साथ मीटिंग की थी।
हुँ। हुँ। हुँ।
क्या हुआ?
हुँ, हुँ, हुँ।
तो बात ये है कि यानी उनको वो समझ में नहीं आ रहा है कि उनका रोल अंदर का है, इंटरनल है, उनका रोल बाहर का नहीं, लोगों को शो करने का नहीं। कल आप धनुष लेके भी चलने लगोगे तो आप लोगों को वहाँ-वहाँ नहीं करेंगे। ऊपर-ऊपर तो आपके चमचे हैं वो करेंगे, लेकिन आप कोई बहादुर नहीं माने जाएँगे।
हुँ।
आप बहादुर तब जब माने जाएँगे जब आप दयालु हो, आपको लोगों के प्रति सहानुभूति हो, आप एक देश को वेलफेयर स्टेट बनाने की कोशिश करो।
हुँ, हुँ।
खैर लेकिन वो वक़्त तो चला गया अब। अब आखिरी दिन है कुछ, तो उसके बाद वो फिर प्रधानमंत्री बनते हैं तो उन्होंने और सख्ती से पेश आना है, ऐसा उन्होंने ऐलान कर दिया है। तो मुझे लगता है कि उनके खिलाफ बोलने वाले जो 2-4 लोग बचे हैं, 10-12 लोग बचे हैं, 20-22 लोग बचे हैं, उनको भी निपटाने में लगेंगे वो।
हुँ। हुँ।
और उसके बाद वो तो उनको लोगों को जो भक्त लोग हैं उनको ये समझ में नहीं आता। उनपे जो अ अ, आलोचना करने वाले उनकी आलोचना करने वाले लोग हैं, वो अगर नष्ट हो जाते हैं, तो पहली आँच भक्तों पर आएगी। क्योंकि बाद में तो भक्तों की कोई ज़रूरत ही नहीं ना।
हुँ।
कोई ज़रूरत नहीं, तो पहली आँच तो भक्तों पे आएगी।
बिल्कुल, अ
जब तक देखिए ऐसा है, मैं आपको एक बात बताता हूँ।
हुँ।
अ, मल्हार राव आपको मल्हार राव होलकर और सिंधिया अ, जो मालूम है ना कि मल्हार बाबा बोलते थे और वो पेशवा थे।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो पेशवा पेशवा ने अ, सिंधिया को कह दिया कि आप आ जाइए मल्हार बाबा को लेके, ताकि यहाँ पर निज़ाम और दुश्मन सारा इकट्ठा हुए हैं, तो हमको उसको निपटाना है।
हुँ।
तो मल्हार बाबा आराम से बैठे रहे, तो सिंधिया गया और बोले सिंधे यानी वो तो उस नाम सिंधिया नाम नहीं था उनका, ये शिंदे नाम था, शिंदे थे, बेसिकली शिंदे है वो।
हुँ। शिंदे, जी, जी।
तो मल्हार बाबा ने पूछा कि क्यों इतनी जल्दबाजी क्यों है भाई शिंदे भाई, शिंदे जी आपको इतनी जल्दबाजी क्यों है? तो उन्होंने बोला नहीं पेशवा ने बोला है दुश्मन से निपटना है उनके। बोले दुश्मन किसके? उनके। हाँ। तो बोला देखिए मल्हार बाबा बोले कि उनके सारे दुश्मन अगर एक एक करके हम अपनी वीरता से खत्म करते जाएंगे तो एक दिन पेशवा हमें धोती धोने के लिए बिठाएंगे वहां पर, आप बैठिए यहीं पे।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो भक्तों की हालत वैसे ही होने वाली है।
हम्म, हम्म।
जो भी आलोचक है उसको वो हर किसी को निपटाते रहे तो उनको काम क्या रहेगा, बाद में उनको ही निपटाएंगे मोदी जी।
हम्म। हम्म। और आपने जो आपने जो ये बात कही कि जो प्रधानमंत्री की ओर से कहा जाता है कि जब वो वापस आएंगे तीसरी बार तो और सख्ती से निपटेंगे, लेकिन ये कॉन्फिडेंस उनमें कहां से आ रहा है?
तो ये भी याद रखें।
मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। अभी हमने लद्दाख की बात की, वहां पर हालात खराब हैं, पंजाब के किसान नाराज हैं, हरियाणा में हालात खराब हैं, मणिपुर में हालात खराब हैं, महाराष्ट्र में गुस्सा है, दक्षिण भारत में पूरा गुस्सा है। तो कहां पर है? अगर आप गुजरात और शायद उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों को छोड़ दें, या उत्तर प्रदेश मान लें हम छोड़ दें, बिहार में तेजस्वी जो हैं वो अच्छा कर रहे हैं, तो ये किस आधार पर प्रधानमंत्री बार-बार ये कह रहे हैं मैं जब वापस आऊंगा तब चीजें अच्छी होंगी, या वो क्यों एक तरीके से लोगों के मन में ये डालने की कोशिश कर रहे हैं 400 पार आ रहा हूं या मैं आने ही वाला हूं, इस तरह की चीजें?
ये तो उन्होंने 2019 में भी खेला था, एक क्रोनोलॉजिकली ऐसा ही है। अभी वो अभी क्या शुरू हो जाएगा, गोदी मीडिया में पोल ए, पोल हो जाएगा शुरू कि लोगों के मन का पोल क्या है, फिर एग्जिट पोल क्या है, ये सब हो जाएगा। उसमें 400 पार दिखाएंगे और फिर ईवीएम का खेल असली जो शुरू हो जाएगा, जो माधव देशपांडे जी के साथ हमने बैठ के कितनी बार लोगों को समझाने की कोशिश की।
हम्म। हम्म।
वीवीपैट का हमारा वोट डायरेक्ट रिफ्लेक्ट ही नहीं होता, जनता में आक्रोश है, जनता में ज्वालामुखी है, लेकिन डायरेक्ट रिफ्लेक्ट ही नहीं होगा वीवीपैट की वजह से, तो फिर वो उनको रोक नहीं सकता कोई।
हम्म। हम्म।
सब कॉम्प्रोमाइज है, सब मैनेज है। आज मैं बाल कटवाने के लिए गया था सैलून में, तो वहां पर उत्तर प्रदेश के कारीगर होते हैं और ज्यादातर मुसलमान होते हैं, तो उनसे बात कर रहा था कि क्या चल रहा है, कैसे लगता है भाई।
हम्म।
वो तो इतने मायूस थे, बात पहले करने से ही डर गए थे। तो फिर मैं, चूंकि मैं पुराना कस्टमर हूँ तो बात करें, बात किए उन्होंने, तो बात किए, बोले रोजा है सर, बाकी क्या है कि कुछ नहीं, ठीक चल रहा है, अपना क्या रोटी मिले तो काफी है।
हम्म।
गांव में हालात बहुत खराब है यूपी वगैरह में, उनके उनके गांव मुझे मालूम है, वो मैं बोलूंगा नहीं, लेकिन हालात खराब है, आपको क्या लगता है?
हम्म। हम्म।
मैं बोला यार कुछ भी हो सकता है। तो उनको एकदम आश्चर्य हुआ, ये क्या बोल रहा है, कुछ भी हो सकता है। बोला कुछ भी नहीं हो सकता सर, सारी मशीनरी मोदी जी के पास है, वो मोदी जी आएंगे 4 जून को।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी एक आम आदमी, एक आम मुसलमान, एक छोटा सा व्यक्ति जो बाल काटता है, यानी बस वो हेयर स्टाइलिस्ट है, वो लोग उनका ग्रुप है, उनके साथ बात करते वक्त उनके मन में वो डर है कि वहां मुझे वो, मेरे माँ बाप को वोटिंग करने के लिए नहीं दिया जाएगा। मेरे पहले ही वोटिंग लिस्ट से नाम
अच्छा, उन्होंने ये भी कह दिया कि वोटिंग नहीं करने देंगे।
हाँ, शायद वोटिंग नहीं कर रहे थे। उसमें से एक औरत लड़की थी, उसने बोला मुझे शायद हमको वोटिंग करने के लिए हम पहुँच रहे हैं या नहीं मालूम नहीं वहाँ पर, क्योंकि वो वहाँ पर वो भगवा ब्रिगेड भी रहता है, अलग-अलग संगठन है, हिंदू सेना है, फिर ये वो छात्र युवा संघर्ष वाहिनी योगिया जी की है, वो सब वहाँ खड़े रहते हैं, तो खड़ देख के ही उनको मुसलमान और ये डर जाती है।
हुँ। हुँ।
काम है चुनाव आयोग का कि उनको सुरक्षित लगे, लेकिन चुनाव आयोग तो पहले से ही तय है कि हमको शेर सुना के वो भाग गए Rajiv Kumar ji, chief chief election commissioner, तो वो कॉम्प्रोमाइज्ड है, ये तो सबको पता चल ही जाता है।
हुँ। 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 हुँ।
तो फिर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और अपोजिशन लीडर ऑफ अपोजिशन उस कमेटी में हुआ करते थे, चुनाव आयोग का चयन करने वाली कमेटी में। उसमें प्रधानमंत्री ने खुद अमित शाह जी और अधीर रंजन चौधरी, एक अपोजिशन लीडर ऑफ अपोजिशन नाम के लिए रखा, वो अधीर, अधीर उसका नाम ही अधीर है।
हुँ, हुँ।
तो आ, वो उन्होंने कुछ बोला सुना मुझे नहीं मालूम, लेकिन इन दोनों ने तय कर दिया, दो दो अपॉइंट हो गए। एक ने रिजाइन अचानक कर दिया, और अचानक रिजाइन क्यों किया वो भी किसी को पता नहीं चला, वो मौन में चला गया और उसका अन्ना हजारे हो गया।
हुँ। हुँ।
और फिर वो दो नए आ गए, वो बस ये दो बस। तो लोगों को मालूम है यार, आम जनता जानती नहीं, उनको मालूम है कि मेरे वोटिंग लिस्ट से हमारे नाम ही उड़ा दिए गए। अब ये ये किसका ज़िम्मेदारी है?
हुँ।
इलेक्शन कमीशन की ज़िम्मेदारी है। आप कहाँ कहाँ तक इसको रोकोगे? यानी आरएसएस का कल्ट इतना भयानक है, इतना अमानवीय तंत्र है उनका, और उनको किसी के प्रति सहानुभूति नहीं है, बच्चे के प्रति, बूढ़े के प्रति, किसी के प्रति कुछ भी नहीं है।
हुँ। हुँ।
वो एक बहुत dangerous international terrorist organisation RSS और उसके सारे जो ऑक्सिलरी स्ट्रक्चर है, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, और वो मैं रिकॉर्ड पे कहना चाहता हूँ, और पूरे दुनिया को इनसे खतरा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि भारत में अगर लोकतंत्र बचता नहीं है तो भी दुनिया को बहुत खतरा है।
हुँ।
भारत में अगर इस बार ये वाकई कहते हैं वैसे 400 पार की कोई आशंका, कोई आशा नहीं है। लोग नहीं चाहते कि 200 भी दे, 100 मिलना, 100 150 मिलना मुश्किल से बीजेपी के लिए आ, हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद 400 मिलते हैं और भारत का लोकतंत्र खत्म हो जाता है।
हुँ।
तो समझ लीजिए अगर अमेज़न ब्राजील में खत्म हो जाता है तो हमारे ग्लोबल वार्मिंग पे उस पर असर होता है।
हुँ।
वैसे पूरे लोकतंत्र इतना बड़ा खत्म हो जाएगा तो आप समझिए पूरे देश दुनिया में कितना खब, अभी पता नहीं है दुनिया को कितना बड़े बड़ी समस्या हो जाएगी दुनिया के लिए।
हुँ।
तो मुझे ऐसा लगता है कि इस इस बात से दुनिया को वाकिफ होना चाहिए कि ये जो हो रहा है आरएसएस की तरफ से, जो तंत्र यूज किया जा रहा है या मुसलमानों के वोट ही लिस्ट से गायब हो रहे हैं। वो उस दिन आपने देखा मुख्तार अंसारी की मिट्टी थी उस दिन, वो डीएम, जिस डीएम ने उनको मना कर दिया कि इतनी भीड़ नहीं होनी चाहिए 144।
हुँ। जी।
दूसरे दिन उन्होंने कहा कि संघ के लोग ज्यादा से ज्यादा इकट्ठा हो, जांटा राजा का गाजीपुर में खास आयोजन किया है।
हुँ।
तो क्या एक न्याय तो, तो चुनाव आयोग का ये काम था कि उनको सवाल पूछना कि कल आपने भीड़ नहीं इकट्ठा हो ये कहा, तो आज ये भी कहिए कि आप ज्यादा से ज्यादा भीड़ इकट्ठा ना हो, तो आप आरएसएस की तरफ से आह्वान कर रही हो।
हुँ। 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 हुँ।
इस तरह का लोकतंत्र अगर चुनाव आयोग model conduct code of conduct के बाद चुनाव आयोग रिस्पॉन्सिबल है, तो आप देखिए आरटीआई डाली, उसका जवाब अभी तक आया नहीं। अरविंद केजरीवाल की जो अरेस्ट है, अब अरविंद केजरीवाल के बारे में क्या कहें, हम सब बोल चुके हैं, लेकिन फिर भी उनकी अरेस्ट जो है वो क्या चुनाव आयोग को पूछा गया था पहले? क्योंकि अभी राज चुनाव आयोग का है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट चालू है, वो प्राइम मिनिस्टर केयर टेकर है, तो चुनाव आयोग को बिना पूछे और केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अपने मन में आता है तब इंटरव्यू देते हैं, मन में आता है।
सही हुँ। हुँ। हुँ।
अरे पहले दूरदर्शन ही था, फिर भी उस ऑपोजिशन को वक्त मिलता था और वो तीखी तीखी आलोचना करते थे सत्ता पक्ष के, और चुन के भी आते थे कई लोग और कई बार आए भी।
हुँ। हुँ।
तो बात यह है कि मुझे ऐसा लगता है कि आम आदमी को पता है कि उसको मोदी नहीं चाहिए, लेकिन उसको ये भी पता है कि तंत्र को इन्होंने पूरा हथिया लिया है, आरएसएस के सारे संगठनों ने, इंस्टीट्यूशन कॉम्प्रोमाइज है और सारा मोदी जी के हाथ में, इसलिए मोदी जी आ जाएंगे, ऐसी बेबसता उनके चेहरे पे दिखती है, वो मैं देख सकता हूँ।
हुँ। हुँ। हुँ।
वो सिर्फ मुसलमान कौम के नहीं, हिंदुओं के भी जो नहीं चाहते, व्यापारी जो नहीं चाहते कि ये सरकार आए, जो क्रिश्चियंस है नहीं चाहते ये सरकार आए, जो लिबरल्स है जो नहीं चाहते सरकार आए, जो विद्यार्थी है, जो अनएम्प्लॉयड लोग हैं, सब लोग जानते हैं कि ये सरकार नहीं चाहिए, लेकिन सबको मालूम है कि हम कुछ भी करें तो चुनाव आयोग पूरा सहकार करेगा मोदी जी को और उनको 400 तक पहुंचा देगा।
हुँ। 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 हाँ, लेकिन जब लोग ही नहीं चाहते हैं अ, या हम देख भी रहे हैं हर एक जगह पे गुस्सा है, तो जैसा किसान आंदोलन में हुआ था कि किसान सड़कों पर आए और उसके बाद 3 काले कानूनों को वापस लेना पड़ा। हालाँकि अभी भी वो आंदोलन कर रहे हैं तो उसको रिकॉर्ड में नहीं लाया जा रहा है या उसको नहीं दिखाने की कोशिश की जा रही है। अ, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि ये जो गुस्सा है ये धीरे-धीरे बढ़ेगा और उसका असर कहीं न कहीं देखने मिलेगा अगर इसी तरह से ये अ, अपनी मनमानी करते रहे और ये चुनाव में भी अगर करते रहे, तो जो वि- अ, विदेशी लोग हैं, जो अपने-अपने जगह पर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की बात करते हैं या तमाम अलग तरीके की बातें करते हैं, वो भी इस पर नज़र बनाए रखेंगे या उनकी ओर से भी कोई आक्षेप लिया जाएगा?
वो तो करेंगे। देखिए, हेमंत सोरेन जी की अरेस्ट के बाद तो ज्यादा कुछ हुआ नहीं, लेकिन कांग्रेस का अकाउंट फ्रीज कर दिया गया और अरविंद केजरीवाल के अरेस्ट के बाद जर्मनी, यूएस ने दो बार, यूनाइटेड नेशंस में भी ये बात उठी।
हुँ।
तो लोग कहेंगे बहुत कुछ, लेकिन सीधा असर इतने जल्दी होगा नहीं। लोगों का जो गुस्सा है वो फटने में कितना टाइम लगेगा मुझे नहीं पता, लेकिन आरएसएस जो कहती आई है ना अखंड भारत अखंड भारत, तो यही अखंड भारत है।
हुँ।
उसमें से 30 गांव तो चले गए अरुणाचल के, और भी कुछ जाएगा।
हुँ।
लेकिन अगर ऐसे ही दमन प्रक्रिया से वो लोगों को दबाने की कोशिश करते रहे, तो ये देश मुझे नहीं लगता है कि अखंड रहेगा, टूट जाएगा देश।
हुँ। हुँ।
क्योंकि फेडरलिज्म ही आत्मा है इस देश की। ये देश एक कोएलिशन है, बहुत मुश्किल से बनाया गया देश है ये।
हुँ।
देश की कल्पना जो है वो 70 साल की है सिर्फ, और वो सब पौराणिक ग्रंथों को आप दिखाकर ये नहीं कह सकते ये देश एक जम्बू द्वीप था, ये था, वो था, फला था, ढिका था, कुछ नहीं।
हुँ, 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 हुँ।
जब ब्रिटिश आए तो ब्रिटिशों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन में जो जंग छेड़ी गई, उसमें झांसी की रानी ने यही कहा था कि मैं मेरी झांसी नहीं दूंगी, मैं मेरा हिंदुस्तान नहीं दूंगी, उसने नहीं कहा था।
हुँ।
तो ये कल्पना जो है वो बहुत अभी की है, 70 साल है, एक इन्फेंट है ये, एक बच्चा है, एक बालक है, उसके हाथ पैर तोड़ रही है आरएसएस।
हुँ। हुँ। इससे उनको क्या फ़ायदा है?
तो लोकतंत्र का, लोकतंत्र का
अगर वो इस देश को तोड़ेंगे, उनको क्या फ़ायदा हो रहा है इससे?
सर फायदा नुकसान नहीं, उनकी दृष्टि नहीं है, उनका, उनको मालूम नहीं, उनको लगता है उनकी, उनको सत्ता मिल रही है, उनको संपत्ति मिल रही है, और जो नाना प्रकार के भोग जो है जो उनके लोगों को मिल रहे हैं, जो मीडियोकर लोग हैं वो लोग इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बन के, जैसे जो ईवीएम बनाने वाली कंपनी है भारत इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, उस पर 4 इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बीजेपी के हैं, ओएनजीसी पे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बीजेपी के कहीं बैठे, कई जगह पर बीजेपी के लोग हुए, उनको कभी मिला ही नहीं था यार।
हुँ। हुँ। बिल्कुल।
तो रूखी सूखी रोटी खाने वाले को आप गुलाब जामुन और ये सब शुरू हो जाए तो उसको अब यानी जब दस्त लगेंगे तो लगेंगे, लेकिन उससे पहले वो इतना खा लेगा कि उसका परिणाम की सोचेगा भी नहीं।
हुँ।
ये हालत आरएसएस की हो गई है आज।
हुँ।
उनको लगता है कि सत्ता और संपत्ति और ये मोदी जी, ये मोदी जी सब सब ला रहे हैं, उसका भोग लिया जाए, मजे लिए जाए, इस देश को पूरा कब्जे में किया जाए, अब्दुल पंक्चर वाला को टाइट किया जाए, अपने मन में आए वैसे दुनिया को घुमाया जाए।
हुँ। हुँ। हुँ।
ये सब नहीं होता है, ये सब नहीं होता है, नहीं तो पहले ही लोग करते।
हुँ।
न, राजीव गांधी के पास 414 सीट थे, लेकिन उनमें उतनी विजडम थी, विवेक था कि उन्होंने बीजेपी को कभी इस दुनिया से हटाने की या बीजेपी मुक्त भारत करने की कोशिश नहीं की। सिर्फ 2 सीटें थी बीजेपी की।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो अटल जी को उल्टा उन्होंने ट्रीटमेंट के लिए विदेश भेजा और तो खुद अटल जी ने कहा है। तो बात यह है कि यह देश तभी इकट्ठा रह सकता है जब लोकतंत्र बचे, तभी इकट्ठा रखता है, रह, रह सकता है जब विपक्ष बचे, तभी विरोध की आवाज और आलोचना बचे, तब ये देश बचेगा।
हुँ, हुँ। हुँ।
नहीं आप दबा दोगे, दबा दोगे तो कुकर है, सिट्टी निकाल दिया है मोदी जी ने, फट जाएगा।
हुँ।
और फट जाएगा तो दुनिया की कोई ताकत इस देश को एक नहीं रख सकती। उसके बाद इरिवर्सिबल है वो प्रक्रिया को, वो प्रक्रिया शुरू होने से पहले ही रोक देना चाहिए मोदी जी को।
हुँ, ये हुँ।
हम्म, हम्म। ये जो आप बात कह रहे हैं, मैं आपको भी शायद बता भी चुका हूँ कि हाल ही में जब मैं भारत जोड़ो न्याय यात्रा कवर कर रहा था तब राहुल गांधी से मुलाकात हुई, यही बात उन्होंने भी कही कि the country is being broken into pieces. तो ये बात शायद विपक्ष के नेता भी समझ रहे हैं और उसका खतरा भी समझ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने बार-बार, चाहे कोविड का समय हो या बात का मणिपुर से पहले की बात हो, राहुल गांधी लगातार इसके बारे में आ, बोलते रहे हैं। लेकिन ऐसा क्यों है कि ये खतरा जो हम समझ पा रहे हैं, जो चीन इस देश के अंदर घुसता जा रहा है, बेरोजगारी बढ़ी है, इकोनॉमी की हालत जो है वो खस्ता होते जा रही है, महंगाई बढ़ी है, ये जो लोग सत्ता में हैं उनको भी तो ये काम करना चाहिए ना, चाहे वो आए दो दो बार आए, चार चार बार आए, आप दस बार आओ, अगर लोग चाहेंगे तब आएंगे, आप नहीं चाहेंगे नहीं आएंगे आप, लेकिन आप अपना काम ना करते हुए केवल एक विचारधारा और ब्राह्मणिज्म और हिंदुइज्म की बात आप करते रहें, तो इसका कितना असर देखने आने वाली पीढ़ियों पर पड़ेगा और शायद इसका असर आने वाले दस पंद्रह साल तक हमें देखने मिले सर?
अब एक तो बात ये, इतनी दृष्टि या इतनी मेधा, इतनी इंटेलेक्चुअल पावर आरएसएस के पास नहीं है कि वो इतने दूर का देख सके।
हम्म।
वो बहुत ही ह्रस्व दृष्टि लोग हैं और आइडियोलॉजी है, बहुत सिकुड़े हुए लोग हैं। <clears throat> दूसरा यह है कि मोदी जी, शाह जी, अडानी जी, इनकी अपनी प्रॉब्लम्स भी है। अब वो सत्ता से सम्मान पूर्वक उतर नहीं सकते। उन्होंने इतनी इतनी तरह से, इतनी इतने प्रकार से अपने संविधान को निचोड़ा है, संविधान को पैरों तले कुचला है कि इसके अपने कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। वो कॉन्सिक्वेंसेस उनको भुगतने पड़ेंगे। तो वो जो टेंडर, बिना टेंडर के एयरपोर्ट और पोर्ट अडानी को दिए गए हैं, और हमारे आगे आने वाले पीढ़ियों के लिए पूरा पीएसयू से लेके आज अडानी जी ने ट्वीट डाला है, वो छोटा बच्चा है, उनके घर का होगा शायद, मुझे मालूम नहीं, इसकी आंखों के सामने सारी दौलत वो है, कुछ फिजूल है, ऐसा कुछ लिखा है उन्होंने। तो ये समझते हैं, अगर वो समझते हैं तो वाकई जंगल है, जल है और जमीन है हमारी जो बेहतरीन देश की, वो नहीं तोड़नी चाहिए उनको, उसके कोयले के खदान रोकने चाहिए। वो बच्चा है ना हाथ में, उसका है वो, उसके हमारे दादा ने हमें दिया है, हमारे हम अपने पोतों को पोतियों को दे दे, ये हमारा काम है, ये हमारा फर्ज है। अडानी जी को मैं ये कहना चाहता हूँ। तो ये मोदी जी को नहीं समझेगा, लेकिन अडानी जी समझ सकते हैं क्योंकि उन्होंने बच्चे को हाथ में लिया है। शाह समझ सकते हैं क्योंकि उनके भी पोते पोती हैं, तो वो जानते हैं कि क्या होता है अपने बच्चों का भविष्य, अपने उनके बच्चों का भविष्य। तो उससे खिलवाड़ मत करो। ये देश एक विरासत में मिली हुई है। आप आप क्या हो? आप एक विश्वस्त हो, ट्रस्टी हो, आपको ट्रस्टी चुनकर भेजा था, और मालिक कब बन बैठे आप?
हुँ।
देश का मालिक कोई नहीं है। मुख्तार अंसारी को मिट्टी दी गई, तब मेरे मन में ख्याल आया, यानी महाराष्ट्र में मराठी में रामदास स्वामी के श्लोक है, भले रामदास स्वामी कुछ लोग कहते हैं रिग्रेसिव थे, प्रोग्रेसिव, लेकिन एक श्लोक मुझे बहुत बढ़िया लगता है और मुझे पसंद है, मराठी में मैं वैसे बताता हूँ। मरे एक त्याचा दुजा शोक वाहे, अकस्मात तोही पुढे जाता है। यानी मरने वाला <clears throat> जो है उसके शोक, उसके प्रति शोक व्यक्त करने वाले लोग और जो शोक नहीं करते उसके प्रति खुशी भी व्यक्त करते हैं, वो अंडर करंट है उसका।
हुँ।
वो लोग, उन्हें नहीं मालूम कि वो भी वहीं जा रहे हैं, उसी मिट्टी में वो एक दिन जाएंगे।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो ये इस बात की, अ, इस बात का जो, इसको बात को हमेशा याद रख के जीना चाहिए। एक, एक सैद्धांतिक जीवन, एक दार्शनिक जीवन राजा को जीना चाहिए, वो नहीं जी रहे हैं। आरएसएस वाले, मोदी जी, शाह जी, अडानी, ये लोग सब वो दार्शनिक जीवन अंबानी नहीं जी रहे हैं और इसलिए इस देश की समस्याएं इतनी बढ़ चुकी हैं।
हुँ। हुँ।
इसलिए लोग
लेकिन ये हाँ, लेकिन सर ये जो लोग हैं ये मुद्दा भी तो वही रख रहे हैं ना।
पूछिए, पूछिए।
वो आप लोगों के या हमसे जब बात करते हैं वो नौकरियों की बात नहीं कर रहे हैं। वो बात करते हैं कि कैसे श्रीलंका को एक द्वीप दे दिया गया। वो वो आज अ, अमित शाह का ये ट्वीट आया या एक उन्होंने भाषण में कहा कि अ, टेंट में रखे भगवान राम को मंदिर में पहुंचाने का काम नरेंद्र मोदी ने किया। फिर वो अ, स- अपने सावरकर जैसे फ़िल्म्स को सामने ला रहे हैं, फिर 370 जैसे फ़िल्म्स को सामने ला रहे हैं। अ अ, फिर उसके बाद जेएनयू पर मूवी बना रहे हैं। तो ये सारे मुद्दे हैं ना अब चुनाव में वो थोड़ी बता रहे हैं कि मैंने इतने लोगों को रोज़गार दिया या इकोनॉमी इतना आगे बढ़ गया। तो ये तो मुद्दे उनके लिए है ही नहीं।
सर, इसमें एक दो बातें हैं। आरएसएस के कोई भी व्यक्ति, भले आ, उनकी तरफ से मोदी जी बोले, शाह जी बोले या फिर भागवत जी बोले, पैराडॉक्स ही होता है।
हुँ।
जैसे टेंट में मंदिर भगवान का मूर्ति रखी गई, क्या वो भगवान थे तो वही मूर्ति मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा क्यों नहीं हुई?
हुँ।
जेएनयू में इतने फिल्म, जेएनयू को इतना बदनाम किया, तो ये अभाविप चुन के क्यों नहीं आई?
हुँ।
और जिस बात श्रीलंका की बात कर रहे हैं, जिसमें विदेश मंत्री भी टूट पड़े आके वहीं पे, मालदीव के साथ दुश्मनी की, अब श्रीलंका के साथ भी करोगे क्या?
हुँ।
और खुद प्रधानमंत्री ने बांग्लादेश को जमीन दी, उसका क्या?
हुँ।
जिस बांग्लादेश को इंदिरा जी ने तोड़ के अलग किया था, बचाया भी था पाकिस्तान से।
हुँ। हुँ।
तो ये लोग जो है वो पैराडॉक्स में बात करते हैं, हवा में बात करते हैं, कुछ भी बात करते हैं। यानी उनको कोई, देखिए सामने से अगर उनको आप पूछे कि इसका सबूत क्या है, जैसे कि मैं आपको याद दिलाता हूं, हेमंत बिस्वा शर्मा के बारे में अमित शाह जी को पूछा गया था, भाई साहब कल तक तो आप उसको भ्रष्टाचार के आरोप लगाते, देखिए भाई जाने दो, भाई जाने दो।
हुँ, हुँ।
पहले उन्होंने दबाने की कोशिश की, फिर वो फिर भी वो पत्रकार पूछता रहा क्या अरे वो, लेकिन लोग कल तक वो भ्रष्टाचारी था, देखिए आपको ऐसे सवाल नहीं पूछने चाहिए।
हुँ। हुँ, हुँ।
ये कौन कहता है? राज्य का गृह देश का गृह मंत्री कहता है।
हुँ, हुँ।
क्यों नहीं पूछने चाहिए भाई? यही तो उसका काम है।
हुँ।
उसको थोड़ी आरती उतारने के लिए रखा है ब ब ये अपना अ, ये अपने अपने अ, क्या वो बोकाड़िया अपना बोकाड़िया नहीं सॉरी अ, बड़जात्या की फ़िल्मों में आते हैं ना वो, आरती उतारते हुए, जया भादुरी और ये लोग सब अ, फ़िल्म शाहरुख फ़ान खान थे, कभी हाँ कभी ना।
हुँ, हुँ। मीडिया ने। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
कभी हाँ कभी नहीं, नहीं, कभी हाँ कभी ना नहीं।
कभी खुशी कभी गम।
कभी खुशी कभी गम, उसमें वैसा वर्क करने के लिए रखा है क्या वो पत्रकार को?
हुँ, हुँ।
नहीं ना, उसको आलोचना के लिए वही उसका काम है, उसका ऑक्यूपेशन वही है।
<chuckles> हाँ। हाँ।
सियाचिन में जो जवान हमारा खड़ा है, जिसका बार-बार दुहाई देते थे ना आप लोग, जब नोटबंदी की डाका डाला था हमारी ज जेब पर, तब आप दुहाई देते थे सियाचिन का जवान, सियाचिन के जवान का ऑक्यूपेशनल हैज़र्ड उसको गोली चलानी है।
हुँ। हुँ।
उसको बंदूक नीचे नहीं रखनी है। ऐसे पत्रकार को अपनी वाणी यानी और कलम दोनों को नीचे नहीं रखना है। और ये भी इनको भूलना नहीं चाहिए, जैसे रामदास का मैंने कहा, मरे एक त्याचा दुजा शोक वाहे, अकस्मात तो ही पुढे जाता है।
हुँ, हुँ।
ये कभी नहीं भूलना।
लेकिन कहाँ हो रहा है सर? ये हो ही नहीं रहा ना मेनस्ट्रीम में जब खुद एंकर कहे कि मैं मेरे प्रधानमंत्री का बचाव नहीं करूँगी तो कौन करेगा? मैं मेरे प्रधानमंत्री का बचाव करूँगी। दूसरी जगह पर भी हम देखते हैं कि उनको पूछा जाता है कि आपका फ़ेवरेट फूड क्या है? तो अभी वो अभी उपमा पर आ गए, जब साउथ में आते हैं तब लुंगी पहनते हैं, जब नॉर्थ में आते हैं तब कुछ और पहनते हैं। तो यही सारा शोबाज़ी तो चल रहा है ना, ये जो बात मैं और आप कर रहे हैं, कहाँ पूछा जा रहा है? तो लोगों को प पता कैसे चलेगा, लोग कैसे समझेंगे?
कितने लोग देखते हैं ये सारी चीज़ें?
हुँ।
सोहित कितने लोग देखते हैं ये?
व्हाट्सएप पर तो जा रहा है ना सर?
नहीं, मैं बताता हूँ। उनको उपमा पसंद है या आम काट के खाते हैं या चूस के खाते हैं, इसका तो मज़ाक उड़ाया जाता है पूरे विश्व में।
हुँ।
उनके अपने डायस्पोरा के लोग या खरीदे हुए लोग हैं या डरे आए हुए लोग हैं, वो लोग हो सो वाह वाही वाही करते होंगे।
हुँ।
उनकी अपनी पार्टी की जिनको कुछ छोटी-छोटी उनकी उपलब्धियाँ उनकी लाइफ की अ, इनके ऊपर निर्भर करती है, इनकी क्रोध के ऊपर या प्यार के ऊपर, प्यार नहीं, प्यार तो किसी से वो करते नहीं, लेकिन दया के ऊपर उनकी पर्सनल, तो वो लोग करते हैं।
हुँ।
लेकिन आ आमतौर पर मुझे नहीं लगता है इसमें कोई इंटरेस्टेड है। हमारे इतने प्रधानमंत्री हुए, वो उनको क्या खाने में पसंद था आपको मालूम है?
हुँ।
नहीं मालूम। हमारे इतने प्रधानमंत्री हुए, उन्होंने वैक्सीन हमें दिया, उस टाइम में प्रिंट आउट निकालने की सुविधा नहीं थी। अगर वो चाहते तो पूरा हमको टैटू ही बनाने पड़ते, यहाँ जवाहर का टैटू, यहाँ इंदिरा का टैटू और आरएसएस के लोगों के पे भी सीने पे होते और नहीं होते तो वो लंगड़े होते, पोलियो से, समझ गए?
हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
या किसी और अन्य बीमारी से गुजर जाते। तो बात ये है, ऐसा किसी ने किया नहीं, ये सभ्यता नहीं है, ये शिष्टाचार नहीं है और ये संवैधानिक तो बिल्कुल ही नहीं है।
हुँ।
प्रधानमंत्री को अपनी मर्यादा में रहना चाहिए, भले पर्या सबसे ज्यादा पहला नागरिक अगर कोई है तो राष्ट्रपति है। उनकी गरिमा का उन्होंने ख्याल नहीं रखते। आडवाणी जी बाजू में बैठे, खुद बैठे और वो खड़ी हैं। ऐसे ही पिछली पिछली बार कोविड थे राष्ट्रपति, तब वो पीछे खड़े थे त्रिशूल लेके।
हुँ।
तो ये राष्ट्रपति मजाक बना के रखा है।
हुँ।
He is the commander in chief of three arm forces man.
हुँ, हुँ।
राष्ट्रपति commander in chief of three arm forces होते हैं। वो चाहे तो प्रधानमंत्री को एक मिनट में बर्खास्त कर सकते हैं, भले संघी हैं तो नहीं करेंगे, लेकिन कर सकते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
जैल सिंह को एक पॉइंट पे राजीव गांधी की सरकार बर्खास्त कर सकते हैं, ऐसा ऐसी वातावरण तैयार हुआ था जैल सिंह के टाइम में, आपको याद है?
हुँ।
तो बात यह है कि इस तरह से देश नहीं चलाया जा सकता। अगर अभी मोदी जी आते हैं चार जून को, तो हम तो बात नहीं करेंगे उनके खिलाफ या पक्ष में, पक्ष में तो बात ही नहीं करेंगे, खिलाफ भी नहीं करेंगे।
हुँ। हुँ।
इसकी वजह यह है कि कोलैटरल डैमेज जो देश ने आज तक नहीं अनुभव किया है, वो अनुभव करने दो लोगों को। अगर ईवीएम है, इलेक्शन कमीशन है, ये विपक्ष है, ये सबको इस बात पे अभी रोकने के लिए अपनी जान हथेली पे लेके उतरना चाहिए।
हुँ।
वो नहीं उतरेंगे, अपने ही अपने आप में, अपने जीवन में व्यस्त रहेंगे, तो उनका अपना अपना पर्सनल जीवन कुछ रहेगा नहीं।
हुँ।
सारी बातों का फैसला रास्ते पे होना शुरू हो जाएगा फिर।
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, वो आए या ना आए सर लेकिन हम तो बात करेंगे ही, करना भी चाहिए इन लोगों के खिलाफ वरना कौन बोलेगा?
ये देखिए, नहीं देखिए मणिपुर में देखिए बात रास्ते पे फैसला होने लगी अब।
हुँ।
मणिपुर में बातों का फैसले रास्ते पे होने लगे।
हुँ। हुँ।
सारे आर्म हैं जो पुलिस के हैं, वहां के जो सीआरपीएफ के है, वो आतंकवादियों ने छीन लिए। अब आतंकवादी भी क्या कहे उनको, वो कौन है, वो क्या है, हमें नहीं मालूम।
हुँ।
लेकिन दो गुट में जो लड़ाई शुरू हुई उसमें कोई आया नहीं। और ये सारी चीजें जो आरएसएस कर रही है वो इंटरनेशनल कॉर्पोरेट्स के लिए कर रही है।
हुँ।
अडानी हो, बिल गेट्स हो, सुंदर पिचाई हो, हर कोई उनको क्यों अब, अब आपका देखिए इतना बात करने के बाद आपको व्यूज धीरे धीरे बढ़ेंगे, दबाए जाएंगे।
हुँ। हुँ, हुँ।
वो सब ये कॉर्पोरेट्स इनके साथ इसलिए है कि उनको लगता है कि इतना बड़ा मार्केट, बस इनकी वाही वाही कर दो, वाह वाह कर दो। बिल गेट्स को आधा घंटा प्रधानमंत्री के साथ बैठ के वो क्या खाते पीते ऐसे इधर उधर की बातें, एआई का मतलब ये आए ऐसा वो दादा कौन के जो बोलते थे वो वो हमें हम बोलते कहते हैं प्रधानमंत्री और वो सुनकर हंसेंगे।
हुँ। हाँ। हाँ। <chuckles>
ये सारी चीजें वो ऐसे ही फोकट में नहीं कर रहा है, आपके घर आके करेगा बिल गेट्स नहीं करेगा, वो उसको मार्केट हथियाना है इस देश का।
हाँ। हाँ। बिल्कुल नहीं, हाँ।
ईस्ट इंडिया कंपनी ऐसे ही इस देश में आई। यहाँ के नवाब राजा थे, वो हुक्का पानी करते करते अपनी बात हंसाते थे, अपनी चाय की चुस्की लगाते-लगाते उनको कुछ बोलते थे तो वो फिरंगी थे, तो फिरंगी हँसते थे, बोलते थे वाह वाह! वाह वाह नवाब जी, वाह वाह वाह!
हुँ, हुँ।
और करके पूरा देश अपने कब्जे में कर लिया। तो यहाँ का जल, जंगल, ज़मीन अडानी के माध्यम से सारे विश्व का कॉर्पोरेट अपने हाथ में लेना चाहता है और यहाँ के आदमी को एक नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री से भी बदतर ज़िंदगी देना चाहता है, ज़्यादातर लोगों को।
हुँ। हुँ।
और उसके लिए एक मोदी बस एक अ, बीच का फैक्टर है।
हुँ। हुँ।
मोदी जी को अपनी कुर्सी, अपनी सत्ता और अपनी सुरक्षा और अपनी जो चल रहा है उससे ही मतलब है। उनको इतनी दृष्टि नहीं है, इतना सोच नहीं रहे वो, क्या होगा इसका।
हुँ, हुँ।
लेकिन आरएसएस में कई लोग होंगे या बीजेपी में कई लोग होंगे जो सोच सकते होंगे, अगर सोचते होंगे तो।
हुँ, हुँ।
वैसे आरएसएस में जाने वाला ज़्यादा सोच नहीं पाता है एक लिमिट के बाद, लेकिन फिर भी सोचते होंगे क्योंकि पीयूष मिश्रा देखा जिस दिन आरएसएस यानी राइट विंग के साथ गया उसके बाद उसने चुराना शुरू कर दिया।
हुँ।
पीयूष मिश्रा तब तक खुद के गाने बोलते थे, बाद में चुराने शुरू कर दिए जब वो लेफ्ट से राइट हो गए।
हुँ, हुँ। हुँ।
खैर बात ये बात ये है कि अगर सोचते होंगे तो उनको ये सोचना चाहिए कि ये इतना भयंकर गलत हो रहा है, इतना भयंकर गलत देश के साथ हो रहा है, इंसान के साथ हो रहा है, एक बहुत बड़ी सभ्यता के साथ हो रहा है कि इतना गलत नहीं होने देना चाहिए।
<chuckles> हुँ।
ये हम सबका फर्ज है।
हुँ।
मैं ये बोल रहा हूँ, मेरा पर्सनल कोई नुकसान नहीं है, मेरा बीजेपी के साथ कोई वैर नहीं बैर नहीं है, मेरा आरएसएस के साथ कोई बैर नहीं है, मेरा ना मोदी जी के साथ ना शाह, मैंने उनको देखा भी नहीं है, यानी मोदी जी को देखा है खैर, मैंने शाह जी को देखा नहीं है, अदानी जी को देखा नहीं, ना ही मुझे बिल आते हुए अदानी जी के आते हुए मैं टाइम पे भर भी देता हूँ।
हुँ। हुँ।
बात यह है कि ये जो हो रहा है वो एक भयंकर का आगाज है और आपको पता भी नहीं होगा और लोगों को ज्यादातर पता ही नहीं है कि ऐसी एक सुनामी उनके लाइफ में आने वाली है इस देश में, मोदी जी और उनके साथियों की वजह से, कि ऐसे सुनामी उन्होंने ना सुनी होगी, ना सोची होगी, ना इतिहास में पढ़ी होगी।
हुँ।
और इसका कोलैटरल डैमेज है ना, होने के बाद ही इनको पता चलेगा।
हुँ, लेकिन वो तो सर अभी भी हो ही रहा है ना।
तो 4 के बाद हाँ?
अभी भी तो हो ही रहा है वो कि लोगों को नौकरी नहीं मिल रही है, 80 करोड़ लोग राशन पर हैं, कहीं पर भी दंगा फ़साद हो जाता है, कहीं पर भी हम देखते हैं कि आप क्या खाओगे, आप क्या पहनोगे, आप कहाँ घूमोगे, वो कोई और तय कर रहा है। तो धीरे-धीरे ये चीज़ें तो हो ही रही है ना, तो ऐसा तो नहीं है कि लोगों को नहीं समझ में आ रहा है। इसलिए जो पहले लोग बात कर रहे थे, मैं जैसे-जैसे धीरे-धीरे चुनाव आ रहे हैं, लोगों में वो नाराज़गी तो देखने मिल रही है। जैसे कि आप आज ने कहा आपने कहा कि आपने वो सैलून में देखा, वो इन जनरल यहाँ पर भी तो देखने मिल रही है, तो शायद लोग इससे तो जागरूक होते दिख रहे हैं।
देखिए, लोगों को जागरूक होने के बाद उनको एक दिशा होना बहुत ज़रूरी है और वो विपक्ष देता है। तो क्या सोहित आपको लगता है कि विपक्ष को खुद अपनी दिशा मिल गई है? राहुल गांधी जी हाँ।
मुझे लगता है सर अ, कुछ स- बदलाव तो ज़रूर हुआ है इंडिया बैठक के बाद और जो मुंबई में भी हमने शिवाजी पार्क में देखा या फिर अब दिल्ली के रामलीला मैदान में देखा। अ, हालात पहले से तो बेहतर लग रहे हैं, ऐसा मुझे लगता है।
मैं अ, सोहित आपके उम्र का था, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ उस चीज़ को, मैं भी बहुत आशावादी हुआ करता था।
हुँ।
मैं आपको एक बात बताता हूँ, 2005 या 2006 में एक बार विजय जी ने मुझे कहा था, विजय तेंदुलकर साहब, जिनको मैं अपना गुरु मानता हूँ, उनको बाबा ही कहता था मैं, उनके घर में ही ज़्यादातर रहता था।
हुँ।
तो वो अ, ये गोधरा के जो दंगे हुए थे, वो उसके खिलाफ जो लड़ाई लड़ रही लड़ी जा रही थी, संस्था के वो अध्यक्ष थे। अ, तिस्ता जी वगैरह है ना उस संस्था के।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो एक दिन वो हत, रोज यानी जब भी कोर्ट में जाते थे या कहीं जाते थे, कांग्रेस का राज था, लेकिन वो हताश होके आते थे। मैं मुझे कुछ ज़्यादा सम, समझा नहीं, यानी मैंने उसको मैं मैं समझ गया उस वो हुआ क्या था वो मैं समझ गया, उसकी डेप्थ को समझ गया, लेकिन मैं ये समझता नहीं ये हताश क्यों रहे।
हुँ।
तो आप विश्वास नहीं करेंगे, देश के महान नाटककारों में से एक है विजय तेंदुलकर जी, विश्व के, उनका क्योंकि न्यूयॉर्क ओपेरा में वो हुआ है, उनका पीटर ब्रुक्स तक उन्होंने उनके नाटक किए गए हैं।
हुँ। हुँ।
तर पद्म भूषण मिला उनको, क्या नहीं मिला, सरस्वती सम्मान मिला, लेकिन उन्होंने मुझे बताया कि राजू, अगर हमारे किए हुए पाप, हमारे पीढ़ी के किए हुए पाप और हमारे आगे आने वाली पीढ़ी, आने अगली पीढ़ी के पाप, आपको उसका फल, जो जहरीला फल है वो भोगना, खाना ना पड़े तो अच्छा है, लेकिन खाना पड़ेगा ऐसा मुझे अब लगता है, और वो खाना पड़ेगा जो जहरीला फल वो हिंदू राष्ट्र के रूप में होगा।
हुँ। हुँ।
ये लाइन बोली है विजय तेंदुलकर साहब ने, और ये 2005, 2004, 2005 की बात है, क्योंकि 2006, 2000 उसके बाद वो मायस्थेनिया ग्रेविस के शिकार हुए और उसके बाद उनका देहांत हो गया।
हुँ, 2005-6 में। हुँ।
लेकिन वो उन्होंने मुझे बोला था, तब मैं समझ नहीं पाया था।
हुँ।
अब आज मैं जो समझ रहा हूं ना और लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूं, वो तब वो समझ कर बताने की कोशिश कर रहे थे। तो मैं आपकी उम्र का था ना, तो मैं आप बहुत होपफुल था।
हुँ।
वैसे ही आज आप होपफुल लग रहे हैं, मुझे आशावादी लग रहे हैं, मुझे अच्छा भी लग रहा है, ताकि ये आपकी उम्र है कि जो आप ठीक ढंग से रहो, खाओ पियो, चाहे मजे करो जब तक है।
हुँ। <chuckles>
लेकिन मुझे ये यकीन है सोहित कि गंभीरता इतनी बड़ी हुई है कि मैं कम से कम आशावादी होने होना एक लग्जरी समझता हूं और मैं अफोर्ड नहीं करता।
हुँ। हुँ, हुँ। लेकिन इस साल की बात करते हैं हम, जैसे कि इन्होंने अ, राम मंदिर को एक मुद्दा बनाने की कोशिश की, लेकिन उसका उल्टा असर देखने मिला। इलेक्टोरल बॉन्ड का भी अभी उल्टा असर देखने मिल रहा है। इसके बाद ईडी, सीबीआई को लेकर जब खुद प्रधानमंत्री को बोलना पड़ रहा है, तो समझ में आता है कि चीज़ें खराब हैं। तो 2024 में कम से कम ये जो चीज़ें हुई हैं, उससे आपको ये नहीं लगता कि बीजेपी को ज़रूर धक्का ज़रूर लग गया है ऐसी चीज़ों से और उनका जो एक बहुत बड़ा राम मंदिर का मुद्दा था वो उनके हाथ से चला गया। अ, हमने 22 जनवरी को भी इसके ऊपर आप और मैं और साथ ही साथ अ, हमारे साथ एक और मेहमान जुड़े थे, हमने इस पर बातचीत की थी। तो अब माहौल तो उनके विपरीत जाता हुआ नज़र आ रहा है, जो झंडे लगे हुए थे घरों के बाहर वो निकल गए हैं। अब ये भले ही कोशिश करें इसे धार्मिक रूप देने की, जो वो लगातार चुनाव में करते आ रहे हैं, तो ये जो आशावादी की बात है उसी पर मैं पूछ रहा हूँ। आपको नहीं लगता ये सारी चीज़ें हुई हैं?
सोहित, आरएसएस जो कर रही है वो धार्मिकता नहीं है, वो आतंकवाद है।
हुँ। हुँ।
आप धार्मिकता और आतंकवाद में फर्क समझिए। आप धार्मिक व्यक्ति हो, आप आतंकवादी नहीं हो। मैं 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 बोल रहा था जो मुस्लिम लड़के रोजे रखे हुए थे, जो मेरे बाल काटते हैं वगैरह, वो धार्मिक है, आतंकवादी नहीं है। आरएसएस उनको आतंकवादी मानती है।
हुँ।
आरएसएस खुद आतंकवादी है, इसलिए उनको आरएसएस हमको भी आतंकवादी मानेगी, आपको भी आतंकवादी मानेगी।
हुँ, हुँ।
अब बात यह है, मैं बोलता हूं कि धार्मिकता और जो अभी बदलाव आया है, ऐसा आप जो कह रहे हैं, वो वास्तव में आया है।
हुँ।
लोग समझ गए हैं। 2019 जैसी स्थिति नहीं है। 2019 जैसी स्थिति नहीं है, ये कहते हुए मुझे ये याद दिलाना मैं चाहूंगा आपको कि 2019 में भी ऐसी स्थिति नहीं थी।
हुँ, हुँ।
2019 में इस इलेक्शन से पहले तीन राज्य कांग्रेस ने जीते, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान।
हुँ। हुँ।
और पूरी आशा की लहर थी और फिर वो पुलवामा का अटैक हुआ। मैं चाहता हूं कि हमारे सैनिक सुरक्षित रहें इस बार।
हुँ।
इलेक्शन पूरी होने तक उनको अपने इससे अकेला बाहर नहीं निकलना चाहिए चालीस चालीस के जत्थे में। तो ये तो बात यह है कि हमारे जो किसान हैं, हमारे जो जवान हैं, उनकी कुर्बानियां जो है, वो इतनी कुर्बानियां उन्होंने दस साल में दी है, उसके बावजूद जितना विरोध, जितनी आलोचना होनी चाहिए वो होती दिखाई नहीं दे रही है।
हुँ।
देखिए, रूह कांप देने वाली, रूह को यानी हिला देने वाली बातें होती हैं और फिर भी न्यूज एंकर्स जो है गोदी मीडिया के आराम से बात करते हैं पक्ष में इनके। ये बात आप कैसे, यानी वो इंसान नहीं है या ज़ॉम्बी है?
हुँ।
किसी भी इंसान को अंततः ये लगेगा कि ये ठीक नहीं है। जो ठीक नहीं है वो ठीक नहीं है। सूरज पश्चिम से नहीं उगता तो नहीं उगता।
हुँ। हुँ।
देखिए, मैं कोई मोदी जी के विरोध में नहीं हूं, मैं शाह जी के विरोध में नहीं हूं, मैं आरएसएस के विरोध में नहीं हूं, बीजेपी के विरोध में नहीं हूं, ना विपक्ष के पक्ष में हूं। मैं विपक्ष पे तो आलोचना आज भी अभी भी कर रहा हूं। मैं आज करता हूं कि वो डायरेक्शन देने में असफल रहे हैं अभी भी गुस्से को।
हुँ। हुँ।
लेकिन बात यह है कि सूरज जहां से उगता है वहीं से उगता है, वो कहना चाहिए ना मुझे। ऑब्जेक्टिविटी कुछ होती है कि नहीं?
हुँ।
मोदी जी एक प्रधानमंत्री के रूप में सबसे विफल प्रधानमंत्री रहे हैं।
हुँ।
उन्होंने अपने नागरिकों के प्रति, अपनी जनता के प्रति न्याय कभी नहीं किया।
और जो नोटबंदी से लेकर इलेक्टोरल बॉन्ड तक जनता की संपत्ति पे सरकार ने डाका डाला है, डे लाइट रॉबरी है, ये बात इतिहास में दर्ज होगी।
हुँ।
इसमें मुझे कोई इफ्स एंड बट्स नहीं है, किंतु परंतु नहीं है। और ऐसे ऐसा होने के बाद 10 साल आप ये सहने के बाद भी इतनी सी लोग गुस्सा ही दिखा रहे, थोड़ा कहीं दिख रहा तो मुझे नहीं लगता है काफी है।
हुँ।
सोहित, मुझे लगता है ये गुस्सा तो मैं मैं नहीं, इससे ज्यादा गुस्सा तो मैं छोटा था, बहुत ही छोटा था, मुझे ठीक से याद भी नहीं, मुझे ऐसा छोटी-छोटी इंदिरा जी के खिलाफ गुस्सा मैंने देखा इमरजेंसी के बाद में। मैं यहाँ नहीं रहता था, हम लोग, मैं गांव में रहता था, बेसिकली मैं गांव का आदमी हूँ।
हुँ।
ये रामदेव वाला गांव नहीं है, मैं वाकई गांव का आदमी हूँ। हम किसान हैं बेसिकली।
हुँ।
तो तो मैं गांव में देखा तो मैं मधु दंडवते जी का मैंने भाषण मुझे बाबा लेके सुनने के लिए लेके गए थे। मेरे बाबा कोई आ, मेरे फादर रियल मेरे बायोलॉजिकल फादर वो बूढ़े हैं, अभी बीमार रहते हैं, लेकिन आ, वो कोई कांग्रेस या उनको कोई भाजपा उनमें कुछ फर्क नहीं समझता है, नहीं उन्होंने लाइफ में कभी किसी का पक्ष वक्ष नहीं लिया, हर बार वोटिंग करते हैं तो अलग पार्टी को करते हो।
हुँ।
तो लेकिन वो उस टाइम में गए थे, जुनून था लोगों में, मैंने देखा है।
हुँ। हुँ।
तब तब जॉर्ज फर्नांडिस, उनके भाई जॉन फर्नांडिस पे जो अत्याचार हुए, जेल में डाला गया, वो मधु दंडवते जब बोलते थे तो लोगों में मैं जो फैला हुआ एक सन्नाटा है, जो एक शांति है, जो सुनामी से पहले आती है, वो देखी है मैंने अपने आंखों से।
हुँ।
वो मोदी जी के खिलाफ मैं नहीं देख रहा हूं, नहीं देख पा रहा हूं, ऐसे भाषण भी नहीं देख पा रहा हूं, और ऐसी सुनामी की पूरा आगाज होता है वो पहले खिलाफ जो, वो नहीं देख पा रहा हूं।
हुँ।
वो जब देख पाऊंगा मैं, तब मैं बताऊंगा कि सो, सो, सोहित तुम सुरक्षित हो, क्योंकि जनता ने अपना तीसरा नेत्र आप खोल दिया है।
हुँ।
वो नहीं खोला है, अभी तक नहीं खोला है।
हुँ।
मोदी जी के या उनकी सरकार के जो गुनाह हैं, उसके सामने जनता की जो आंखें लाल हुई है वो बहुत मामूली है।
लेकिन हुँ। हुँ, लेकिन इन आंखें लाल होने के बाद भी
2016 के नोटबंदी के रात को मुझे 2016 के 8 नवंबर के रात को मुझे लगा था देश में क्रांति होगी, क्योंकि आपके पैसे, आपका प्रधानमंत्री इस तरह से नहीं, अब अब तो सुप्रीम कोर्ट की जज साहिबा ने कहा, वही मैंने लिखा है उस दिन कि इस तरह से आप कैश का मतलब काला धन नहीं है।
हुँ।
मोदी जी ने एक झूठ प्रचार किया।
हुँ।
डिजिटल मनी का मतलब व्हाइट मनी नहीं है, शेल कंपनी से भी डिजिटल मनी आता है और बड़े वाला बेचारा रोज रिक्शा वाला कैश कमाता है।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
कैश में ज्यादा व्हाइट मनी होता है और डिजिटल में ज्यादा फ्रॉड होते हैं।
हुँ।
तो ये सब, ये लो, ये देश को भ्रांति में डालकर उन्होंने लूटने के लिए मौका दिया अडानी और ऐसे लोगों को, दुनिया भर के कॉर्पोरेट्स को। ये गुनाह कोई मामूली नहीं है, ये कोई साधारण गुनाह नहीं है।
हुँ।
हम्म।
और इसके लिए जनता को जो गुस्सा होना चाहिए वो उस तरह का गुस्सा जनता में नहीं दिखाई दे रहा है। तो मैं नहीं मानता इसको गुस्सा है करके, क्योंकि गुस्सा है लेकिन ये मामूली है।
हम्म। हम्म।
मैंने इंदिरा जी के खिलाफ दिखा था वो गुस्सा, वो अगर मैं आ, मेरी याददाश्त को मैं अगर आपको फिल्म में कन्वर्ट करके दिखा सकता तो आप समझ जाते मैं किस चीज की बात कर रहा हूँ।
हम्म। लेकिन सर ये समय भी तो अलग है ना कि अभी लोग डरते हैं, जैसे कि आपने कहा बात करने से डरते हैं, इसलिए शायद वो जो अंडर करंट है वो दिख नहीं रहा, और इसलिए तो ये डरते हैं। जैसे कि महाराष्ट्र में सारे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस के इलेक्शंस पेंडिंग है, इन्हें पता है कि जनता में गुस्सा है, वो नहीं कर रहे हैं। जब पुणे का बाईपोल था एमपी इलेक्शन का, वो इन्होंने नहीं करवाया क्योंकि उन्हें पता है कि लोगों में गुस्सा है और वो नहीं चाहते हैं कि चुनाव में वो ऐसे समय में जाएं जब वो हारें। क्योंकि मैं महाराष्ट्र के दो एग्जांपल देता हूं, एक अंधेरी ईस्ट में बाईपोल इलेक्शंस हुए थे एमएलए के, वहां पर जो शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट की है उनकी जीत हुई थी। फिर पुणे में जिसे बीजेपी का गढ़ माना जाता है, वहां पर एक बाईपोल इलेक्शन हुआ था, वहां पर भी बीजेपी की हार हुई थी, कांग्रेस जीते थे। तो अगर आप देखें इसे दूसरे नजर से तो ये तो है कि इलेक्टोरली लोग जहां पर भी पॉसिबल है वो कोशिश कर रहे हैं अपने गुस्से को दिखाने के, वो सड़कों पर नहीं आते हैं। आपको भी बोलते होंगे, मुझे भी लोग बोलते हैं कि थोड़ा शांत रहा करो, संभल कर रहा करो, तो शायद डर के वजह से वो गुस्सा लोगों का नजर नहीं आता है। उनके सामने उमर खालिद और बाकी लोगों के चेहरे आ जाते हैं कि ये सरकार किसी को भी जेल में डाल सकती है, जब संजीव भट्ट को ये 20 साल के लिए जेल में डाल सकते हैं तो हमें भी डाल सकते हैं, इसलिए वो गुस्सा खुलकर नहीं आता, लेकिन एक अंडर करंट है।
सर मैं आपको बताऊं, इंदिरा जी ने जब इमरजेंसी डिक्लेयर की थी उसमें उनमें हिम्मत थी, उनमें हिम्मत थी कि वो इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी।
हम्म।
ये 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 आपातकाल ही है, लेकिन ये आपातकाल बिना घोषित किए, यानी संविधान को फेंक दिया है कूड़े में और जो मर्जी आए कर रहे हैं, ना खाता ना वही जो मोदी जी का है वही सही, ये लेवल पे सब चल रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये असंवैधानिक रूप से आपातकाल ही है, समझ लीजिए। इंदिरा जी की आपातकाल के टाइम में आपने, हमने भी नहीं देखा क्योंकि हम बच्चे थे, लेकिन हमने बाद में बहुत डिटेल में पढ़ा, क्योंकि वो वातावरण का एक छोटा सा टुकड़ा मैंने अपने दिल के अंदर पकड़ के रखा था, तो बाद में मैंने उसकी पढ़ाई। तो लोगों के नाखून निकाले गए थे जेलों में, लोगों को डराया गया था।
हम्म, हम्म।
और ये शरद पवार साहब है ना, वो कांग्रेस में थे, वो भाषण क्या करते थे मालूम है? हमने सिर्फ अंदर को, कोठरियां जो हैं जेल की, वो कलर, सफेद कलर लगाने के लिए आपको बाहर लाया है, फिर आपको ये इलेक्शन के बाद अंदर ही जाना है।
हम्म। हम्म।
लेकिन आपको एक बात बताता हूं, जिस दिन इलेक्शन हुआ वो बैलेट पेपर पे हुआ, पहली बात। सीधा मेरा वोट जिसको जाना था, पूरी रिग हुई इलेक्शन करने की कोशिश, लेकिन वो प्रिसीजन नहीं होता है ना मशीन जैसा, तो रिग नहीं कर पाए। रायबरेली से इंदिरा जी हार गई, ये बात जिस इलेक्शन चुनाव आयोग के कमिश्नर ने सुनी और उस पर दस्तखत हुए वहां चुनाव अधिकारी के, उस वक्त जाके वो शांति से सो गया कि लोकतंत्र बचाने में हम कामयाब रहे।
हम्म।
आज ऐसा चुनाव आयोग और ऐसे चुनाव आयोग के संचालक हमारे पास हैं जो लोकतंत्र डूबने के बाद शांति से जाके सो जाएँगे, डुबाने के बाद।
हुँ।
तो ये फर्क भी तो है ना। ये फर्क मैं देखता हूँ यार, वो वो जमीर जो मरा हुआ है ना जिनका, और जिनका रीढ़ की हड्डी टूट चुकी है या गायब कर दी गई है आरएसएस द्वारा, उनके और या ये मैं मैं बोल रहा हूँ, ये आरएसएस के बूढ़े लोग जानते हैं, वो खुद थे जेल में, खुद बीबीसी सुनते थे जिसके ऊपर मोदी जी ने प्रहार किया, खुद चुपके से घर वालों को बीबीसी सुनते थे, सच्ची खबर क्या है ये जानने के लिए, खुद जेलों में बंद हुआ करते थे, उनको मालूम है इमरजेंसी क्या है और लोकतंत्र का दमन क्या होता है, और वही कर रहे हैं ये, और वो और विभत्स तरीके से और झूठ तरीके से कर रहे हैं।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ।
तो ये बात जो है वो आप किसी भी बूढ़े आरएसएस प्रचारक को पूछिए कि जो था, मैं जानता हूँ मेरे कई दोस्त यानी ज्येष्ठ हैं, वो अभी ज्येष्ठ नागरिक है, सीनियर सिटीजन है वो, जो आरएसएस के हैं, जो बीजेपी में भी हैं, वो उस वक्त जेल में रहा करते थे, यानी अठारह महीने जेल में थे।
हुँ।
मैं जानता हूं उनको, मैं पर्सनली उनसे बात किए हैं, तब भी डर था। अब और आपको बताता हूं, देवरस ने, आरएसएस सर संघ चालक ने इंदिरा जी को खत लिखे थे माफी के, इनकी माफी की तो पूरी वो है, बड़ी हिस्ट्री है, क्योंकि हम आपको पूरी तरह से कोऑपरेट करेंगे, हमें बाहर आने दे, लेकिन इंदिरा जी ने उनका कूड़े में डाल दिया खत।
हुँ। <chuckles> हुँ, हुँ।
तो बात यह है कि 18 महीने के बाद इंदिरा जी अगर इमरजेंसी उठाती नहीं तो पता नहीं आज तक ये रगड़ते रहते अंदर, इनका कुछ भी नहीं बचता।
हुँ। हुँ।
वो तो इंदिरा जी थी, उनका लोकतंत्र के प्रति उनके फैमिली का जो मोह था वो ज्यादा तगड़ा था इमर आपातकाल से, लेकिन इन, इनकी कोई वैल्यू सिस्टम नहीं है आरएसएस वालों की, इनकी कोई वैल्यू सिस्टम, उनको लोगों को गुलाम बनाना यही वैल्यू सिस्टम है।
हुँ। हुँ।
इनके आइडियोलॉग कौन है? गोलवलकर गुरुजी, जो कहते हैं कि शहीद भगत सिंह को शहीद का दर्जा नहीं देना चाहिए क्योंकि वो अंजाम तक पहुंचने में नाकाम रहा, ये इनकी सोच है।
हुँ।
तो आप ये समझिए, मुसलमान, ईसाई, लेफ्ट, लिबरल और जो इनके खिलाफ बात करे वो सब इनके दुश्मन मानते हैं गोलवलकर गुरु जी। तो हम सब दुश्मन हो गए, तो हमारी हालत क्या करेंगे मोदी जी, और सख्त बनेंगे, इसका मतलब क्या करेंगे?
हुँ।
ये तो आपको बता रहे हैं और फिर जनता में डर ना हो, ये ऐसा कैसे हो सकता है? जनता में डर तो होगा, लेकिन साथ में गुस्सा भी तो दिखेगा ना, क्योंकि इंदिरा जी जीत के आई तो क्या, ये सवाल तो इमरजेंसी के बाद भी था, उठने के बाद भी, लेकिन वो नहीं आएगी, ये बंदोबस्त पूरा लोगों ने कर दिया, जनता ने कर दिया।
हुँ।
और अपक्ष विपक्ष उस समय था जो भी था, उन्होंने सीधा डायरेक्ट डायरेक्शन दिया, और उम्मीदवार सही गलत नहीं देखे लोगों ने।
हुँ।
राजनारायण कोई उम्मीदवार थे जिन्होंने इंदिरा जी को हराया, राजनारायण चुन के आ गए, पत्थर रखा तो उनके खिलाफ चुन के आ गया। ऐसी स्थिति आज है, आप बताइए मुझे। आज वाराणसी में मोदी जी के खिलाफ कोई राजनारायण जैसा व्यक्ति खड़े करके आप चुन के ला सकते हैं?
हुँ, हुँ।
अगर जवाब हाँ है, तो मैं मानता हूँ आपकी बात को कि जनता गुस्सा कर रही है।
हुँ। हुँ।
अगर हाँ, जवाब ना है, तो जनता समझने में नाकाम रही है अब क्या हो रहा है देश के साथ। ये इतने गंभीर संकट में भी जनता सोई हुई है, निद्रा में है, ये मैं मानता हूँ।
अ, लेकिन जाते-जाते मैं चाहता था अगर एक ऑप्टिमिस्टिक मेरा व्यू तो ये रहा है इसमें कि लोगों में वो गुस्सा दिख रहा है इसलिए तो अब हम देखते हैं पिछले कुछ हफ्तों में कि ये लोग जो कदम उठा रहे हैं सब इनके खिलाफ जा रहा है। तो लोगों में तो गुस्सा है। अब जैसे कि जो हम बात कर रहे हैं वो ईवीएम से देखकर नहीं आता या बाकी चीज़ों पर देख के नहीं मिलता है। इसलिए तो ये जीत के आते हैं क्योंकि इनको पता है कि सारी चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ किस तरह से किया जा सकता है अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस को। तो शायद इंस्टीट्यूशंस पे से अगर इनका कंट्रोल हट जाए तो वो गुस्सा भी सामने आए, लोग भी सामने आए और जो हालात हैं वो भी दूसरा देखने मिले। क्योंकि जब आप टीवी मीडिया से आपको सही से जानकारी नहीं मिलेगी, जब व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से आपको गलत जानकारियाँ बार-बार दी जाएगी, सोशल मीडिया पर आपको गलत जानकारी बार-बार दी जाएगी, अ, कई लोगों के वीडियोज़ को दबा दिया जाएगा, तो इसका तो असर होगा ना सर कि लोगों को समझ में नहीं आएगा क्या सही है, क्या गलत। तो ये आखिरी सवाल मेरा आपसे है कि आप में ऑप्टिमिज़्म कितना है इस चुनाव को लेकर? क्योंकि हमने ये तो साबित कर दिया है कि जो राजा है वो डरा हुआ है, इसलिए सारे अ, जो अ, जो भी कदम वो उठा सकता है, वो उठाने की कोशिश वो कर रहा है।
मेरे ऑप्टिमिज्म की आपने बात की और यह सवाल ऑप्टिमिज्म के बारे में है, है ना?
हुँ। हुँ, हुँ।
आशा के बारे में। आशा वो चीज है जो इंसान को जिंदा रखती है, नहीं तो एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस पैदा हो जाएँगे, हमारे अस्तित्व के लिए भ्रांति पैदा हो जाएगी, हम इस अस्तित्व रहने में लायक नहीं रह जाएँगे।
हुँ।
तो आशा तो होनी चाहिए इंसान में।
हुँ। हुँ।
लेकिन आशावादी होने का मतलब यह नहीं है कि हम वस्तुस्थिति को नजरअंदाज कर दें।
हुँ।
आने वाला कल बेहतर नहीं होगा, इससे भयानक होगा।
हुँ।
इतना बल तो मोदी जी, अडानी जी, शाह जी और भाजपा में आज भी है, आरएसएस में आज भी है।
हुँ।
और विपक्ष और जनता मिलकर भी उन्हें उन्हें इस बल को खत्म कर सके और लोकतंत्र को लोकतंत्र को बहाल कर सके इस देश में। इतनी जागरूकता, इतना जुनून पैदा करने वाले नेता और इतना जुनून पैदा होने वाली जनता मुझे दिखाई नहीं दे रही है।
हुँ।
लेकिन एक बात का मुझे संतोष है सोहित, तुम हो, ध्रुव है, अ, अक-, अपना प्रथमेश है, ऐसे कई साथी हैं जो बाहर नहीं है, कुछ अंदर है, जो जेलों में हैं, जो लड़ रहे हैं। प-, अभी, अभी देखिए प्रबीर पुरकायस्था जो है वो, ये मैंने जो कहा इमरजेंसी की जेल में 18 महीने रह के आए, उनके साथ ये आरएसएस के सारे लोग रहे हैं, उनके दोस्त बने होंगे जेल में।
हम्म,
आज फिर से मोदी जी ने उनको उसी वजह से अंदर डाल दिया है, बिना किसी सबूत के। पूरा हिंडनबर्ग रिपोर्ट आने के बाद भी अडानी जेल नहीं गया।
हम्म।
दो लाइनें क्या न्यूयॉर्क में झूठी खप छप के आई, वो भी झूठी थी, जो अमेरिकन बिजनेसमैन की जगह चाइनीज लिखा था उन्होंने, तो चाइनीज कोई संबंध नहीं था, लेकिन उनको अंदर रखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैंने उनके साथियों को पूछा क्या लगता है आपको कि वो बाहर आ जाएंगे? बोले कि मोदी जी अगर 4 जून को आते हैं तो वो मुझे नहीं लगता संभवतः वो जीवन में बाहर आ जाए।
हम्म।
और अगर मोदी जी की सरकार हटती है तो हो सकता है वो आ जाए। तो ये जो डर है, ये डर नहीं है वाकई, ये वास्तविकता का ज्ञान है लोगों में। और देखिए एक लिमिट के बाद, गोरख पांडे जी ने कविता ही लिखी है उसके ऊपर कि एक लिमिट के बाद लोग डरना बंद कर देते हैं, लेकिन एक फेज होती है बीच में, उसका लावा बनने से पहले एक निराशा आती है, जैसे समुंदर अंदर जाता है सुनामी से पहले।
हम्म।
हो सकता है ये वो घड़ी हो कि समुंदर अंदर जा रहा है।
हम्म। हम्म।
आशावादी रहने के लिए इतना मैं तो कह सकता हूं कि हो सकता है ये घड़ी हो, मैं नापने में असमर्थ रहा हूं raju parulekar, ये नाप नहीं रहे हैं कि समुंदर अंदर जा रहा है एक सुनामी आने से पहले।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीसरा नेत्र खोलने से पहले जनता एक, एक, एक पॉज ले रही है, एक प्रेग्नेंट पॉज लिया है जनता ने। यह भी हो सकता है, ये जो मैं समझने में नाकाम हूं और आप समझ रहे हैं, ये हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ये आशा मैं आपको दे सकता हूं, लेकिन इस आशा पे के आधार पर मैं 4 जून तक अपना जीवन व्यतीत नहीं करूंगा।
हम्म। हम्म।
मैं हर रात नहीं सो पा रहा हूं उन लोगों के लिए जिन्होंने हमें आजादी के लिए, हमारे आजादी के लिए बलिदान दिया था, चाहे वो भगत सिंह हो, चाहे जवाहरलाल हो, जो भी, जो भी उनका बलिदान है, चाहे लोकमान्य तिलक हो, चाहे गोपाल कृष्ण गोखले हो, चाहे अशफाकुल्ला खान हो, ये सारे लोगों ने जो बलिदान दिया था वो हमारी आजादी के दिया, लिए दिया था। तो हम उनका कर्जदार है। हम ये बेबाकी से बात क्यों कर रहे हैं?
हम्म।
क्या हमें डर नहीं है? बिल्कुल है, लेकिन हम, हमारा, हमारे ऊपर उनका कर्जा है, वो आज हम चुकाएं, इससे मुझे संतुष्टि है।
हम्म।
हमने कोई कोताही नहीं बरती।
हम्म।
इतनी आशा तो मुझे है कि जनता अपने ब-, काम में कोताही नहीं बरतेगी। बाद में इलेक्शन कमीशन रिग कर लेगा, कॉम्प्रोमाइज करके लेगा, मैनिपुलेट कर लेगा ईवीएम को और मोदी जी जीत जाएंगे, वो अलग बात है। वो इतिहास का एक वो भी पन्ना होगा। अन्याय जीता है ऐसा कभी हुआ ही नहीं है, ऐसा तो नहीं है।
हम्म।
महाभारत में, अ, 99 पन्ने पे अन्याय ही जीता है, सौवा पन्ना है जिसपे न्याय जीता है।
हुँ।
शिशुपाल के 99 माफ किए गए थे, 100वाँ था वो अपराध जिसके लिए उसको दंडित किया गया भगवान श्री कृष्ण द्वारा।
हुँ। हुँ।
तो आशा तो रहती है, लेकिन आशा आखिर में आती है, ये मुझे पसंद नहीं।
हुँ। हुँ।
मैं कोई भी किताब थोड़ी-सी पढ़ने के बाद इतना उत्सुक हो जाता हूँ कि आखिरी पन्ना पहले पढ़ लेता हूँ।
<laughs> बिल्कुल।
ये मेरी प्रॉब्लम।
हाँ। नहीं, बिल्कुल। अ, बहुत-बहुत शुक्रिया सर, हमने खुलकर तमाम चीज़ों पर बात की, देश के मौजूदा हालात के बारे में अ, सरकार के बारे में, आरएसएस के बारे में, अलग-अलग एजेंसियों के बारे में, लोगों के बारे में। अ, तो इसके ज़रिए दर्शकों हमारी कोशिश बार-बार मैं आपसे कहता भी यही है कि आपको वस्तुस्थिति बताएँ। अब अ, जैसे कि इन्होंने कहा इनको इन्हें डर नहीं लगता राजू सर को या मुझे डर नहीं लगता, ऐसी बात नहीं है। हम इतने बड़े चैनल भी नहीं है कि कल अगर हमारे ऊपर कार्रवाई होगी तो लोग हमारे लिए रास्तों पर आएँगे। लेकिन इसके बावजूद अगर हम बोलते हैं तो इसलिए बोलते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि जिस अ, भारत के लिए हम सभी लोग आए थे अ, जी सर।
सोहित सोहित 1 मिनट सोहित 1 मिनट, मैं ये कहना चाहता हूँ, हम में और वो 80 करोड़ लोग जो दो वक़्त का रेशन खाते हैं, उनमें इतना ही फ़र्क है कि हम रेशन नहीं खाते।
जी। हाँ।
बाकी हमारी स्थिति उतनी कमज़ोर है आर्थिक रूप से कि कल एक उर्मिलेश जी के साथ मेरा इंटरव्यू चल रहा था, एक एक नीचे कमेंट है देखिए, बेचारे गरीब पत्रकार है, पंखे की भी आवाज़ आ रही है ऊपर के, ऐसा लिखा था।
हुँ। हाँ। हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो नीचे उसको एक ने जवाब दिया, तू तो मुकेश अंबानी का प्री वेडिंग ही देख, वही तेरे लिए ठीक है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, बिल्कुल। तो ऐसी परिस्थितियों में भी दोस्तों हमारी कोशिश है आपको सच बताने की, आपको बताने की कि किस तरह से इस देश में जो अलग-अलग सिस्टम है उसके साथ क्या कुछ किया जा रहा है। उस पर एक बार फिर से बेबाकी से raju parulekar सर आपने बात की है। आपकी यही ब- बेबाकी जो है वो लोगों को बार-बार पसंद आती है, इसलिए लोग बार-बार चाहते भी हैं कि आपसे बात करें। अ, तो हमारी कोशिश अ, एक तरीके से जो पॉजिटिव नोट पर खत्म करने की थी वो भी यही था कि 99 जो पन्ने थे महाभारत के या किसी भी अ, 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 किताब के, तो उसमें जरूर अन्याय की जीत होती है, लेकिन सौवें पन्ने पर न्याय की ही जीत होती है। तो इसी उम्मीद के साथ हम आपको छोड़े जाते हैं, लेकिन न्याय की जीत के लिए जनता को भी जागरूक होने की जरूरत है और यही बात raju parulekar जी कर रहे हैं। और हम भी चाहते हैं कि आप इस बात को ध्यान से सुने, समझें। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, दूसरों के साथ साझा करें। मैं ये पहले भी कह चुका हूँ, आज भी कहता हूँ, आप में से कई हैं जो कमेंट सेक्शन में कहते हैं कि ये बहुत अच्छा वीडियो चल रहा है, लेकिन किसी कारणवश ये शायद ज्यादा से ज्यादा लोगों तक नहीं पहुंच पाता है। अब हमें नहीं पता वो कारण क्या है और जब तक हमारे पास कोई सबूत नहीं है हम कहना भी नहीं चाहते, लेकिन इसमें आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि आप हमारी बात को लोगों तक पहुंचाएं अगर आपको ये बात सही और अच्छी लगती है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप ये जरूर करेंगे और अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। राजू सर, हर बार की तरह बहुत-बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ जुड़े। बहुत अच्छा लगता है जब आप आते हैं और बात करते हैं और इतनी बेबाकी से बात करते हैं, तब लगता है कि नहीं, देश में अब भी आप जैसे लोग हैं जो खुलकर बात करते हैं, निडर होकर बात करते हैं और जरूरत है कि आप जैसे और लोग आ जाएं।
Sohit, thank you so much Sohit. सर आग कहीं तो होनी चाहिए, सर आग कहीं तो होनी चाहिए, मेरे दिल में ना सही, तुम्हारे दिल में होनी चाहिए।
<chuckles> बिल्कुल, इसी के साथ दोस्तों हम दोनों की तरफ से नमस्कार।
नमस्कार।